Class 10th board exam का समय है, थ्योरी पेपर भी है, प्रैक्टिकल भी है। Magnet Brains से पढ़ के हमने अपने थ्योरी पार्ट को बहुत स्ट्रांग बना लिया है और भी पढ़ रहे हैं और हम साथ-साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं, सैंपल पेपर्स को सॉल्व कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा टेंशन इस बात का था कि हमारे प्रैक्टिकल एग्जाम्स का क्या होगा। प्रैक्टिकल एग्जाम में जो एक्सटर्नल आएंगे, जो हमसे Viva क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उन Viva क्वेश्चंस का हम किस तरीके से आंसर करें, इस बात की थोड़ी चिंता थी। तो आपके इसी चिंता को दूर करने के लिए Magnet Brains लेकर के आया है आप सभी के लिए class 10th biology most important viva questions. मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां मिलता है आपको बिल्कुल ही free and quality education. Free कहने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम आपको 2 4 10 वीडियोस दिखाने के बाद किसी तरीके के पेमेंट के लिए बोलते हैं। यहां पर आप सारे क्लासेस के सारे वीडियो लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और वो भी पूरे क्वालिटी कंटेंट के साथ। थ्योरी पेपर हो या हो आपके प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, सबकी तैयारी करवाई जाती है यहां पर बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट। और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट Viva क्वेश्चंस जो हमारे Biology पार्ट से हैं। कई सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं जिसमें आज हम अपने एक्सपेरिमेंट नंबर 1 से डील करेंगे। तो यहां पर हम बेसिकली डिस्कस करेंगे कि कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट Viva क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हम एक्सपेरिमेंट को बहुत ज्यादा डिटेल में समझना नहीं है यहाँ पे, क्योंकि जो एक्सटर्नल आपके आने वाले हैं और जो आपसे वो क्वेश्चंस करेंगे, जिन क्वेश्चंस के बाद आपको बहुत सारा नंबर दिया जाएगा, तो वो नंबर हमसे दूर नहीं जाना चाहिए। तो उसी चीज की प्रैक्टिस आज हम करने वाले हैं। एक चीज दिमाग में रखना है कि कई बार ऐसा होता है कि जो एक्सटर्नल आते हैं हमारे स्कूल में वो बाहर के होते हैं, तो उनको देख करके बच्चे थोड़ा घबरा जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं। तो वो जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बच्चों से, उस दौरान ऐसा होता है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो आंसर नहीं कर पाते, उनके दिमाग में कुछ और ही चलने लगता है। तो यहां पर क्या है, किसी भी तरीके से अपने कॉन्फिडेंस को नहीं खोना है, बिल्कुल ही टाइट बैठना है और जो भी क्वेश्चन हमसे पूछा जाएगा उसका हम बहुत ही पॉजिटिव तरीके से, एकदम पॉजिटिव एटीट्यूड में आंसर करना है। आंसर करने का तरीका कुछ ऐसा होना चाहिए कि बहुत ज्यादा नहीं एक्सप्लेन करना है। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाए बिल्कुल ही शॉर्ट आंसर आप उसका करें, शॉर्ट एंड स्वीट आंसर करें। इसके, इससे क्या होगा कि आपको जो मार्क्स है वो पूरे पूरे मिलते हैं। तो सबसे एक एक करके हम देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखते हैं एक्सपेरिमेंट नंबर 1 हमसे कहता क्या है। एक्सपेरिमेंट नंबर 1 का एम क्या है। तो एक्सपेरिमेंट नंबर 1 जो है उसका एम कुछ ऐसा है, कहता है कि to prepare a temporary mount of a leaf peel to show stomata. हम ये चीज जानते हैं कि जो लीव्स होते हैं उनके अंदर स्टोमेटा पाया जाता है और हमें यही साबित करना है, हमें यह साबित करना है कि एक टेम्पररी माउंट बनाना है लीफ पील का, जिसमें हमें साबित करना है कि वहां पर स्टोमेटा है, हमें वो चीज दिखाना है यहाँ पे। समझ गए, ये हमारा टॉपिक है। इसका आपने प्रैक्टिकल ये सब बनाया होगा, आपने स्कूल में इसको परफॉर्म किया होगा। अब हम इसी टॉपिक से देखते हैं कि हमसे कौन-कौन से, आ, कौन-कौन से हमसे इसे क्वेश्चंस, Viva क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं। हम टोटल 5 क्वेश्चंस के साथ डील करेंगे। 5 क्वेश्चंस बहुत होते हैं Viva क्वेश्चंस के लिए, क्योंकि बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं। आपके फिजिक्स में भी एक्सपेरिमेंट है, केमिस्ट्री में भी है, यहां पर भी है। तो 5 क्वेश्चन अगर हम हर एक टॉपिक से 5 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लें तो हम अपना मतलब जो हमारा मतलब बहुत ज्यादा क्वेश्चंस हमारा हो जाएगा, तो बहुत ही इजीली हमारा ये जो viva का एग्जाम है वो निकल जाएगा। तो देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। पहला क्वेश्चन viva क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कुछ ऐसा कि आपसे एक्सटर्नल आपको सामने बिठाया उन्होंने और आपसे क्वेश्चन कर दिया कि चलो ये वाला एक्सपेरिमेंट तुमने किया है, तुमने आंसर किया कि सर हाँ हमने ये एक्सपेरिमेंट किया है। तो इस एक्सपेरिमेंट में हमें देखना था कि to prepare a temporary mount of a leaf peel to show stomata, तो ये आपने किया है, आपने कहा कि सर हाँ हमने किया है। तो सर ने आपसे क्वेश्चन पूछ लिया, तो चलो बताओ ये स्टोमेटा क्या होता है। तो वही हमारा पहला क्वेश्चन आ गया हमारे सामने कि what is stomata. तो स्टोमेटा की बात करें तो ये कुछ और नहीं बल्कि कहता है कि ये बहुत मिनट पोर्स है। कहने का मतलब है, इसका कहने का मतलब है कि ये मिनट पोर्स प्रेजेंट है इसके ऊपर। मिनट्स पोर बहुत छोटे छोटे, बहुत छोटे छोटे होल्स छेद टाइप के मौजूद हैं, पोर्स वहां मौजूद हैं लीफ के ऊपर, जिसे हम लोग स्टोमेटा के नाम से जानते हैं। अगर इसके डायग्राम की बात करें तो, तो वहां पे आपको डायग्राम तो बनाना नहीं होगा, लेकिन अगर हम फिर भी इसका डायग्राम की बात करें तो कुछ ऐसा डायग्राम हमें इसका देखने को मिलता है। ठीक है, कुछ इस तरीके का हमारा डायग्राम हो जाता है। तो हमसे बोला गया कि स्टोमेटा क्या है, तो हमने आंसर किया सर को कि sir these are minute pores present on the leaves. तो ये लीव्स के ऊपर मिनट पोर प्रेजेंट होते हैं। तो यहां पर सर ने कहा कि चलो अच्छा, तुमने बहुत ही अच्छा सा आंसर किया है कि मिनट पोर्स प्रेजेंट है लीफ के ऊपर, जिसे हमने स्टोमेटा का नाम दे दिया। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि आपसे फिर सर पूछ सकते हैं कि चलो ये तो तुमने बता दिया कि स्टोमेटा क्या होता है, अब तुम एक काम करो बताओ, अब तुम एक काम करो और ये बताओ कि इस स्टोमेटा का फंक्शन क्या होता है। तुमसे सर ने पूछा कि स्टोमेटा क्या है, तुमने बोल दिया कि सर ये मिनट पोर्स प्रेजेंट है लीव्स के ऊपर, जिसे हमने स्टोमेटा का नाम दिया है। बहुत अच्छे, अब ये बताओ कि इस स्टोमेटा का फंक्शन क्या है। ये तो प्रेजेंट है तो हम समझ गए, तो फिर हमारा आंसर क्या हो जाएगा कि सर स्टोमेटा जो है एक्चुअली वो गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करता है। हमने सर को कैसे आंसर किया कि sir stomata help in exchange of gases from the atmosphere and also in transpiration, that is evaporation of water vapour from leaves. ये चीज हमने सर को बता दिया कि गैसियस एक्सचेंज करता है, गैसियस एक्सचेंज करता है। हमने दो तीन चीजें पढ़ी हैं। एक हम जानते हैं समथिंग समथिंग अबाउट फोटोसिंथेसिस, जानते हैं कि नहीं जानते हैं? हम जानते हैं बिल्कुल कि फोटोसिंथेसिस क्या होता है। दूसरी चीज है कि हम जानते हैं रेस्पिरेशन के बारे में भी हमने सुना है, हमने रेस्पिरेशन के बारे में भी सुना है। ठीक है, तो फोटोसिंथेसिस तो एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के दम पे ये प्लांट्स जो है वो अपना खाना बनाते हैं। ठीक है, और इसके लिए इसको एक गैस की जरूरत पड़ती है, that is CO2। इसे जरूरत पड़ती है कार्बन डाइऑक्साइड की। और ये कार्बन डाइऑक्साइड ये कहां से लेते हैं? तो ये प्लांट्स जो हैं ये कार्बन डाइऑक्साइड हमारे एटमॉस्फेयर से लेते हैं।
तो ये जो एटमॉस्फेयर में फॉर एग्जांपल कि ये एक अगर प्लांट है और ये प्लांट का ये लीफ है, इस तरीके से ये लीफ है और यहाँ एटमॉस्फेयर में CO2 मौजूद है, तो इस CO2 को ये अपनी तरफ खींचेगा, ठीक है, और ये प्लांट के अंदर जाएगा कैसे? फॉर एग्जांपल अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो हमारे पास दिख रहा है कि प्रॉपर नॉस्ट्रल्स हैं, इसके बाद अंदर हम जाते हैं तो हमारे पास प्रॉपर एक रेस्पिरेटरी सिस्टम है, तो हम इस तरीके से एयर को इनहेल करते हैं। लंग्स के अंदर एल्वियोलाई मौजूद है जिसे हम लोग फंक्शनल यूनिट ऑफ लंग्स भी कहते हैं, जिस एल्वियोलाई की मदद से गैसियस एक्सचेंज हो जाता है। तो हमारे अंदर तो गैसियस एक्सचेंज इधर से हो गया, प्लांट के अंदर जो गैसियस एक्सचेंज है उसमें हेल्प कर रहा होता है हमारा ये स्टोमेटा। तो वही कहने का मतलब है कि यही स्टोमेटा वो जगह है जहां से ये कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाएगा और इसके बाद जो O2 जो है इधर से ऑक्सीजन जो है वो बाहर भी उधर ही से निकलता है। कहां से? तो ये स्टोमेटा से। तो सर ने हमसे पूछा कि स्टोमेटा क्या है, तो हमने बता दिया कि सर ये मिनट पोर्स हैं जो कि लीव्स के ऊपर पाए जाते हैं। और फिर सर ने इसके बाद हमसे पूछ लिया कि चलो ठीक है, मान लिया तुम्हारी बात, अब तुम ये बता दो कि what is the function of stomata. तो हमने सर को रिप्लाई किया कि सर ऐसा होता है कि स्टोमेटा जो है उसका फंक्शन यही है कि ये गैसियस एक्सचेंज में मदद करता है, गैसियस एक्सचेंज में मदद करता है, जिसके कारण फोटोसिंथेसिस जो है वो भी आसानी से हो पाता है, रेस्पिरेशन भी हो पाता है। साथ साथ ये एक और काम करता है, that is the transpiration. Transpiration के बारे में भी जानते हैं, तुमने कह दिया आंसर में कि सर वो साथ साथ ट्रांसपीरेशन में भी अपना रोल प्ले करता है। तो सर का क्वेश्चन हो सकता है यहाँ पे पलट जाए और बोल दे कि ट्रांसपीरेशन क्या होता है जरा बताओ। तो सर को हमने बोलना है कि sir transpiration is nothing just the evaporation of water vapour from leaves. तो इवेपोरेशन जो वाटर वेपर का जो ये, ये इधर, इधर से जो H2O निकलता है, H2O gaseous form में, इसे हम लोग ट्रांसपीरेशन कहते हैं। तो ये हमने इसका आंसर कर दिया कि sir evaporation of water vapour from leaves, तो ये हो गया ट्रांसपीरेशन। तो ये हो गया समथिंग समथिंग अबाउट स्टोमेटा। याद करने के लिए आप इसको नोट कर सकते हो, अपने पेन पेपर को साथ लेकर के बैठो। 10 मिनट का खेल है, 10 12 15 मिनट में हम इसको कंप्लीट करेंगे, मतलब एक एक्सपेरिमेंट को हार्डली से हार्डली 10 से 15 मिनट में हम कंप्लीट कर लेंगे। तो ये रहे इसके बारे में कुछ चीजें कि फंक्शन ऑफ स्टोमेटा, इसको नोट कर लो। फिर हम इसके बारे में तीसरा क्वेश्चन देखते हैं कि तीसरा क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा सकता है, ठीक है। तो तीसरे क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो तीसरा क्वेश्चन हमसे कहता है कि how is opening and closing of stomata controlled. अब यह है कि क्लोजिंग और ओपनिंग ऑफ स्टोमेटा की बात की जा रही है, तो स्टोमेटा ओपन और क्लोज कैसे होता है? सवाल सर ने ये बोल दिया कि चलो गैसियस एक्सचेंज में पार्टिसिपेट करता है। अब तुम ये हमने बता दो कि ये जो, अ, स्टोमेटा का जो ओपनिंग है या क्लोजिंग है ये कैसे कंट्रोल होता है। तो हमारा सिंपल सा आंसर हो जाएगा कि सर टर्जिडिटी।
टर्जिडिटी ऑफ गार्ड सेल, ये टर्जिडिटी ऑफ गार्ड सेल जो है यहीं से कंट्रोल होता है opening and closing of stomata. Guard cell की जो टर्जिडिटी होती है वहीं से कंट्रोल किया जाता है किसको, तो opening and closing of stomata. हम देख रहे हैं कितना छोटा छोटा आंसर है, एक एक लाइन में हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। मतलब कहने का ये है कि बहुत ही छोटा आंसर हमें देना है क्योंकि टाइम बहुत कम है, आपके पीछे बहुत सारे और स्टूडेंट्स बैठते हैं, क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर रोल नंबर वन का चल रहा है वाइवा तो उसके पीछे क्लास में और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका वाइवा होना है। तो मतलब सब कुछ देखते हुए ऐसा होता है कि जो आंसर है ना, हम अगर शॉर्ट दें और कंप्लीट आंसर दें तो हमें मार्क्स पूरे पूरे मिलते हैं। तो वही कहने का मतलब है कि सर ने अगर पूछ दिया कि बताओ ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा कैसे कंट्रोल किया जाता है, तो जो गार्ड सेल की टर्जिडिटी होती है उसके फिर उससे क्या होता है, इसको कंट्रोल किया जाता है opening and closing of stomata. समझ गए, समझ गए। फिर हमसे पूछा जा सकता है एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नेम दी इनऑर्गेनिक आयन। एक इनऑर्गेनिक आयन है, ठीक है, एक इनऑर्गेनिक आयन है which are helpful in opening and closing of stomata. तो यहां पर ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा में एक इनऑर्गेनिक आयन भी अपना रोल प्ले करता है, वो कौन सा आयन है? तो इसके लिए हमारा आंसर हो जाएगा कि सर वो जो इनऑर्गेनिक आयन है ना वो पोटेशियम आयंस होते हैं, पोटेशियम आयंस होते हैं। और पोटेशियम को हम लिखते हैं के, और आयंस के कारण हमने यहां लगा दिया प्लस, तो K plus ions, K plus ions, potassium ions sir help करते हैं किसमें, तो पोटेशियम आयंस हेल्प करते हैं, पोटेशियम आयंस हेल्प कर रहे होते हैं opening and closing of stomata में। याद रखना है हम ये पोटेशियम आयंस कब बोलेंगे, जब वहां सर हमसे पूछते हैं क्या कि कौन सी इनऑर्गेनिक आयंस की बात की जाएगी। जब इनऑर्गेनिक आयंस की बात की जाएगी तब हम इसका नाम लेंगे, लेकिन जब इनऑर्गेनिक आयंस का नाम नहीं लिया जाएगा उस वक्त हमें बताना है कि सर ये जो गार्ड सेल की टर्जिडिटी है वहां से कंट्रोल होता है। ठीक है, तो ये रहा हमारे सामने इसका चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन में हम क्या कहेंगे कि एक इनऑर्गेनिक आयन वो कौन सा है, तो पोटेशियम आयन है। ये हेल्प कर रहा है किसमें, तो ओपनिंग में एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा में। समझ में आई चीजें, इसको भी नोट कर लो, बहुत ही आसान है, बहुत ही छोटा है। फिर हम आगे देखते हैं हमारा पांचवा क्वेश्चन की पांचवा कौन सा क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है इस वाइवा में, है ना। तो पांचवा क्वेश्चन की अगर फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें तो ये रहा पांचवा क्वेश्चन। कहता है कुछ ऐसा कि why are this stomata present only on the aerial parts of the plant. अब कहने का मतलब है कि एरियल पार्ट की बात की जा रही है, एरियल पार्ट की बात की जा रही है, मतलब कि अगर हम यहां पर इस तरीके से कुछ समझें तो ये अगर ये अगर हम सॉइल का लेयर बना रहे हैं, ये सॉइल का लेयर है, तो इसके नीचे जो ये रूट्स हैं, इसके नीचे जो ये रूट्स हैं ये कौन से हैं, तो ये अंडरग्राउंड पार्ट हैं। ठीक है, ये अंडरग्राउंड पार्ट हैं। और ये जो ऊपर ऊपर में दिख रहा है इस तरीके से, इस तरीके से जहां हमें लीव्स देखने को मिल रहा है, ये कौन सा पार्ट है, तो ये एरियल पार्ट है।
एरियल पार्ट है, है ना। तो हमसे बोल रहा है कि ऐसा अक्सर देखने को मिलता है कि ये जो स्टोमेटा जो है वो यहाँ प्रेजेंट होता है, इस वाले रीजन में, एरियल रीजन में, यहाँ नहीं पाया जाता। अब ऐसा क्यों है बताओ? सर ने पहले हमसे क्या पूछ लिया, स्टोमेटा क्या है, स्टोमेटा के फंक्शंस को पूछ लिया, फिर opening and closing of stomata के बारे में पूछ लिया, फिर हमसे ये पूछ लिया कि कौन सा इनऑर्गेनिक आयन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है opening and closing of stomata में, और आखिर में सर ने ये पूछ लिया कि चलो तुमने सबका आंसर कर दिया, अब लास्ट में तुम हमें ये बता दो कि ये जो स्टोमेटा है ये अक्सर एरियल पार्ट में ही क्यों पाया जाता है। तो हम सर को इस तरीके से आंसर करेंगे, हमारे जो एक्सटर्नल आएंगे उनको हम कहेंगे सर ऐसा कि एक्चुअली जो गैशियस एक्सचेंज का जो कार्यक्रम है वो हमेशा जो है वो इस रीजन में चलता है। तो वही चीज कहता है कि since gaseous exchange is likely to be more in the aerial part, क्योंकि गैशियस एक्सचेंज जो है वो इस वाले रीजन में हमें देखने को मिलता है, और साथ साथ जो अंडरग्राउंड पार्ट्स होते हैं जैसे कि रूट है, अंडरग्राउंड पार्ट है, रूट है, यहाँ पर वो गैशियस एक्सचेंज नहीं होना है। तो इसलिए क्या होता है कि गैसियस एक्सचेंज हमें यहाँ पर होना है, तो इधर हमारा स्टोमेटा प्रेजेंट है, इस वाले रीजन में गैसियस एक्सचेंज नहीं होना है, इसलिए हमारे इस वाले रीजन में स्टोमेटा प्रेजेंट नहीं है। तो कहता है कि since gaseous exchange is likely to be more in the, uh, more in the aerial parts and not in the underground parts like root, therefore stomata are present more in the aerial parts of the plant. इसीलिए हमारा जो स्टोमेटा है वो एरियल पार्ट में होता है, क्योंकि एरियल पार्ट से ही क्या है, यहाँ पर जो एटमॉस्फेयर में जो गैसेस हैं वो जो इधर की ओर आएंगे, फिर यहाँ से O2 निकलेगा, फिर यहाँ से निकलना है जो हमारा H2O in the form of gaseous, gaseous form में जो निकलना है वो निकल करके आएगा। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पर काम हो जाएगा, जितने भी गैसेस एक्सचेंज होने हैं वो हो जाएंगे। और ये अंडरग्राउंड पार्ट का यहाँ पर कोई रोल नहीं है, यहाँ पर जो है वाटर एंड मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन करवाया जाता है, वो वाटर और एक्चुअली रूट का क्या काम है, क्योंकि इधर से जो H2O है और इधर से जो डिफरेंट मिनरल्स हैं उसको यहाँ से कलेक्ट किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर गैसियस एक्सचेंज का काम नहीं है, इसलिए यहाँ पर वो चीज़ें एब्सेंट हैं। वो चीज़ें क्या, स्टोमेटा और यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चंस हैं, ये बहुत ही पांच क्वेश्चंस हैं। अगर हमने इसको कर लिया, ये पांच क्वेश्चंस कर लिए, तो हमारे इस टॉपिक से, इस वाले एक्सपेरिमेंट से, एक्सपेरिमेंट नंबर वन जो हमारा था, यहां से सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। मतलब इससे बाहर क्या ही पूछा जाएगा आपसे, इससे बाहर कुछ नहीं पूछा जा सकता। तो अगर हमने इन पांच क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है तो हमारे इस वाले टॉपिक से सारे viva क्वेश्चंस तैयार हैं। अब हमसे कुछ भी पूछा जाए हम आंसर कर सकते हैं। एक बार आप कहें तो हम क्विक रिवीजन करना पसंद करेंगे। क्विक रिवीजन में हम देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चंस हैं हमारे पास। तो हमारे पास शुरू से शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है व्हाट इज स्टोमेटा। बिल्कुल ही बिंदास होकर के आंसर करना है कि सर ये मिनट पोर्स प्रेजेंट होते हैं लीव्स के ऊपर, तो ये क्या है, मिनट पोर्स हैं जो कि लीव्स के ऊपर प्रेजेंट है। चलो सही। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन में हमसे पूछ लिया गया कि फंक्शन क्या है स्टोमेटा का। हमने सर को आंसर किया कि सर ये जो फंक्शन है स्टोमेटा का ये है एक्सचेंज ऑफ गैसेस में ये मदद करता है। मतलब कि जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का आना, O2 का बाहर जाना, H2O in the form of vapour का बाहर जाना जिसे हम लोग ट्रांसपीरेशन कहते हैं, इन सारी चीजों में ये अपना रोल प्ले करता है, हेल्प करता है।
बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे पूछ लिया कि बताओ opening and closing of stomata को कैसे कंट्रोल करते हैं। तो हमने कहा कि सर जो गार्ड सेल यहाँ पर मौजूद है इसकी टर्जिडिटी से इसे कंट्रोल किया जाता है। तो वही कह रहा है कि turgidity of guard cell control the opening and closing of stomata. बहुत अच्छे, तुमने सबका आंसर किया। एक और क्वेश्चन तुम्हारे लिए, क्या है क्वेश्चन? तो कहता है कि name the inorganic ion which are helpful in opening and closing of stomata. कौन सा वो इनऑर्गेनिक आयन है जो opening and closing of stomata में हेल्प कर रहा है? तो हमने कहा कि सर पोटेशियम आयंस हेल्प कर रहे हैं, के प्लस आयंस जिसे हम कहते हैं। तो ये पोटेशियम आयन हो गया इसका आंसर। फिर पांचवा क्वेश्चन हमसे कहता है कि why are the stomata present only on the aerial parts of the plant. तो सिर्फ एरियल पार्ट में क्यों पाए जाते हैं, अंडरग्राउंड पार्ट में भी तो पाए जाने चाहिए थे। तो हमने कहा कि सर एक्चुअली जो, जो गैसेस हैं वो हमारे इस एटमॉस्फेयर में मौजूद हैं, इसी एटमॉस्फेयर से वो गैसेस जो हैं वो प्लांट्स लेते हैं और ये सारी चीजें कहाँ हो रही हैं, अंडरग्राउंड तो नहीं हो रही हैं, ऊपर एरियल पार्ट में हो रही हैं। तो that is why aerial part में स्टोमेटा पाया जाता है और अंडरग्राउंड पार्ट में क्या है, वाटर्स का मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन करवाना है, उधर गैसेस एक्सचेंज का काम नहीं है, तो इसलिए उधर स्टोमेटा जो है वो एब्सेंट है। वही कह रहा है कि since gaseous exchange is likely to be more in the aerial part and not in the underground parts like root, therefore stomata are present more in the aerial parts of the plant. तो इस तरीके से किया हमने एक्सपेरिमेंट नंबर वन से अपने इन पांच viva क्वेश्चंस को कंप्लीट। उम्मीद है, उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। आपको जो भी डाउट्स है, आपको अगर कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसी के साथ किया हमने अपने एक्सपेरिमेंट नंबर वन को कंप्लीट। तो एम जो है हमारे इस एक्सपेरिमेंट नंबर टू का वो कुछ ऐसा है कि कह रहा है कि to show experimentally that light is necessary for photosynthesis. तो कुल मिलाकर के हमें बताना है कुछ ऐसा कि ऐसा बताना है कि जो फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस है उसमें लाइट जो है वो नेसेसरी है, कंपलसरी है, लाइट के बिना फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता। तो हमें वही बताना है, एक्सपेरिमेंटली इस चीज को प्रूव करना है, इस चीज को बताना है, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें फोटोसिंथेसिस की तो हमें पता है कि भाई एक ऐसा प्रोसेस है जिसके मदद से जो है वो प्लांट जो है वो अपना खाना बनाते हैं, इसलिए हम इसे फोटोसिंथेसिस का नाम देते हैं। तो ये रहा हमारा एम, ये रहा हमारा टॉपिक और इसी के ऊपर हमने एक्सपेरिमेंट किया, अपने स्कूल में इस चीज को परफॉर्म किया, हमने जाना समझा सीखा कि किस तरीके से इस चीज को किया जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे इसके viva क्वेश्चंस को, मोस्ट इंपॉर्टेंट viva क्वेश्चंस। तो कुल पांच क्वेश्चंस हैं आज हमारे पास फिर से, और इन्हीं पांच क्वेश्चंस की हम करेंगे प्रैक्टिस। इनको देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। दस पंद्रह मिनट का काम है, दस पंद्रह मिनट में हम इस पूरे इस टॉपिक को इस तरीके से क्लियर कर लेंगे कि इस टॉपिक से कोई भी viva क्वेश्चंस अगर हमारे सामने आ जाए, हमारे एक्सटर्नल हमसे कोई भी viva क्वेश्चंस अगर हमसे पूछ लेते हैं तो हम उनका बिल्कुल ही बिंदास तरीके से जवाब देने वाले हैं, कहीं से हम घबराने वाले नहीं हैं। तो एक एक करके देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस हैं हमारे सामने।
पहला क्वेश्चन आ गया, पहला क्वेश्चन आ गया हमारे सामने। और पहला क्वेश्चन का डिमांड है क्या, सीधा सीधा एक्सटर्नल हमसे पूछ रहा है कि ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक एक्सटर्नल के सामने हम गए, सर ने हमसे कहा कुछ ऐसा कि क्या टॉपिक है, तो सर ने देखा ऐसा ऐसा टॉपिक है, तो टॉपिक दिख रहा है कि to show experimentally that light is necessary for photosynthesis. Sir ने आपसे क्वेश्चन कर दिया कि क्या तुमने इसको किया है परफॉर्म, आपका आंसर है कि हाँ सर हमने किया है। इसका मतलब है आप इसके बारे में जानते हो, आपका आंसर होगा हाँ सर जानते हैं। तो बताओ जरा कि ये जो फोटोसिंथेसिस है, ये फोटोसिंथेसिस क्या है, व्हाट इज फोटोसिंथेसिस? तो हम बिल्कुल ही बिल्कुल ही खुश हो जाएंगे ये सुन करके और सर को बोलेंगे कि सर फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के दम से प्लांट्स जो है वो अपना फूड जो है वो बना रहे होते हैं। अब देखो यहां पर लिखता है फोटोसिंथेसिस। इस फोटोसिंथेसिस वर्ड को जो है, इस फोटोसिंथेसिस वर्ड को जो है अगर हम यहां पर उठा करके लाएं तो इसे अब अगर हम तोड़ने की कोशिश करें तो हम कह सकते हैं कि हम इसे ऐसे तोड़ सकते हैं, plus synthesis, photon plus synthesis, इन दो वर्ड्स में हमने इसे तोड़ दिया, ठीक है, इस दो वर्ड्स में हमने इसे तोड़ दिया। इसकी बात करें तो इसका मतलब हो जा रहा है यहां पर क्या, तो लाइट, ठीक है, और इसका मतलब हो रहा है प्रोडक्शन ऑफ समथिंग, मतलब सिंथेसिस मतलब बनना, टू मेक, ऐसा ही कुछ इसका मतलब हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि लाइट के प्रेजेंस में अगर किसी चीज का फॉर्मेशन हो रहा है तो वो फोटोसिंथेसिस हो गया। और यहां पर लाइट के प्रेजेंस में किसका फॉर्मेशन हो रहा है, तो यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर प्लांट्स अपना खाना बना रहे हैं, ठीक है, प्लांट्स अपना खाना यहां पर बना रहे हैं। इसके लिए प्लांट्स क्या करते हैं, सबसे पहले प्लांट्स लेते हैं एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड को और फिर लेते हैं वाटर को, ये अंडरग्राउंड वाटर यहां पर अपना रोल प्ले कर देता है, और फिर जो आगे जाकर के बनता है that is C six H twelve O six, साथ साथ कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स रिलीज होते हैं और साथ साथ क्या होता है, ऑक्सीजन को यहां पर रिलीज किया जाता है। तो ये कुछ इक्वेशन है फॉर फोटोसिंथेसिस। तो कहने का मतलब यही है कि प्लांट्स ने इसका और इसका यूज किया है और फिर बनाया है किस चीज का, तो इस चीज को, और ये दोनों चीजें फिर रिलीज कर रहा है ये प्लांट, ठीक है। H2 in the form of water vapour भी ये रिलीज किया जाता है, और O2 तो ऑब्वियस सा बात है कि वाटर वेपर के फॉर्म में ही इसे रिलीज किया जाता है। तो ये फोटोसिंथेसिस है। वही चीज यहां पर कह रहा है हमें छोटा सा आंसर करना है, ये समझने के लिए हो गया। तो हम कह देंगे कि sir the process by which green plants, याद रखना यहां पर क्या कहते हैं, the process by which green plants synthesize their own food in the presence of light by utilizing carbon dioxide and wa-, uh, water, carbon dioxide and H2O, H2O मतलब वाटर।
तो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ग्रीन प्लांट्स क्या कर रहे हैं, अपना फूड बना रहे हैं in the presence of light, light के प्रेजेंस में, और यूटिलाइज कर रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ को। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। एक्चुअली इस इक्वेशन की बात करें तो इक्वेशन बैलेंस्ड नहीं है। तो अगर हम बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखने की कोशिश करें तो हम कुछ ऐसा लिखते हैं। कैसे लिख सकते हैं, तो पहले तो हम लिख देंगे यहाँ पर सी ओ टू, सी ओ टू के साथ साथ हम यहाँ पर लिख देंगे H two O, H two O के बाद यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, बनेगा यहाँ पर C six H twelve O six, ठीक है। फिर बनेगा यहाँ पर क्या, तो सी, यहाँ पर बनेगा ओ टू और साथ साथ बनेगा एच टू ओ, ठीक है। यहाँ पर सनलाइट हो जाएगा क्योंकि सनलाइट के प्रेजेंस में ये काम होना है। नीचे हम यहाँ पर क्लोरोफिल लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, इसको बैलेंस करते हैं। इधर हम देखेंगे तो छह कार्बन दिखता है, इधर हमें सिर्फ एक कार्बन है। तो इसको बैलेंस करने के लिए हमने यहाँ पर लगा दिया सिक्स, सिक्स लगा दिया तो हमारा कार्बन तो बैलेंस हो गया। ऑक्सीजन की बात करें तो ट्वेल्व और एक थर्टीन इधर है, इधर बात करें तो छह दो आठ एक नौ, तो यहाँ पर हम क्या करें, और हाइड्रोजन की बात करें तो इधर बारह दो चौदह है और इधर सिर्फ दो है। तो अगर हम इधर अगर हम इधर ट्वेल्व लिख देते हैं तो हमें दिखता है कि हाइड्रोजन कितना हो गया, चौबीस हो गया, चौबीस हो गया। इधर कितना है, बारह है, इधर दो है, तो इधर भी छह लगा दो, तो छह लगा देने से कितना हो गया इधर ट्वेल्व, ट्वेल्व और इधर कितना हो गया ट्वेंटी फोर, तो हाइड्रोजन बैलेंस्ड है। ऑक्सीजन की बात करें तो कितना है ऑक्सीजन, इधर बारह है और इधर बारह है, बारह बारह चौबीस ऑक्सीजन हो गया। इधर बात करें कितना है, छह है, छह बारह है, और इधर भी अगर हम छह लगा दें तो इस तरीके से हमें दिखता है कि छह कार्बन से ये बैलेंस हो गया, यहाँ पर फिर ये बारह और ये चौबीस कार्बन, चौबीस ऑक्सीजन से वो बैलेंस हो गया, और इधर हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गया। तो ये एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन हम लिखते हैं किसके लिए, तो फोटोसिंथेसिस के लिए। इसको भी आप चाहो तो नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकाल लो, आपके काम का है। लेकिन हमें ध्यान रखना है क्या कि अगर हमसे फोटोसिंथेसिस का क्वेश्चन अगर हमारे एक्सटर्नल हमसे पूछते हैं तो हम उसका इस तरीके से आंसर करेंगे और फिर अपने इस चीज को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकाल लिया। अब हम लोग देखते हैं कि हमसे फिर दूसरा क्वेश्चन इस एक्सपेरिमेंट से हमसे क्या पूछा जा सकता है। इसी एक्सपेरिमेंट से फिर हमसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताओ what is the site of photosynthesis. चलो हमने मान लिया कि फोटोसिंथेसिस ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसे प्लांट अपना फूड बना रहे हैं, तो ये कहाँ हो रहा है, ये प्रोसेस कहाँ हो रहा है। जैसे हमारे घर में हमारा जो फूड है वो हमारे किचन में बनता है, तो ये प्लांट में जो फूड है ये कहाँ बन रहा है, व्हाट इज द साइट. तो हमारा आंसर हो जाएगा सर ग्रीन पार्ट्स में बनता है। पहली बात है कि ग्रीन पार्ट्स जो होते हैं प्लांट का, वहां पर ये प्रोसेस को होना है। ग्रीन प्लांट्स की बात करें तो जनरली लीफ हो जाएंगे, लीव्स के अंदर, और लीव्स के अंदर भी जो क्लोरोप्लास्ट है ना, क्लोरोप्लास्ट है ना, actually this is the site of photosynthesis. तो यही वो चीज है, यहीं पर एक्चुअली वो कार्यक्रम हो रहा होता है, ठीक है। बहुत ही आसान। क्या होता है, जनरली ग्रीन पार्ट्स में होता है, जनरली लीव्स की बात की जा रही है, और कहां पे, तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर, ठीक है।
तो हमसे दूसरा क्वेश्चन हमारे सर ने पूछ दिया कि बताओ भाई फोटोसिंथेसिस का साइट क्या है। हमने फटाक से आंसर किया, जल्दी जल्दी आंसर कर रहे हैं हम, तो हमें क्या है कि मार्क्स जो हमें मिलेंगे वो पूरे पूरे मिलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछ रहा है, कि तीसरा सवाल हमसे क्या पूछा जा सकता है। तीसरा सवाल हमसे ये पूछा जा सकता है कि बताओ why should we choose a variegated leaf for demonstrating chlorophyll is necessary for photosynthesis. अब हमें बताना है कि ये क्लोरोफिल जो है वो नेसेसरी है फोटोसिंथेसिस के लिए, क्यों है नेसेसरी है। अब इसको, इसको साबित करने के लिए हम लोग वेराइजेटेड लीफ का यूज करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? तो सबसे पहली बात कि ये कैसी चीज है, ये क्या, ये किस तरीके के लीफ होते हैं, पहले इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ये वैसे लीफ होते हैं जिनमें कि green parts as well as non green parts दोनों देखने को मिलते हैं। तो कह रहा है कि, कि variegated leaf has both portions, the portion containing chlorophyll that is green part and a portion without chlorophyll जो नॉन ग्रीन पार्ट हो जाएगा। तो इस ऐसे प्लांट होते हैं, बहुत सारे, बहुत सारे लीव्स को आपने देखा होगा पार्क वगैरह में या फिर कहीं पे कि आपको दिखता है कि ये कलरफुल होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम कलर चेंज करने की कोशिश करें, कलर चेंज करके देखते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम ऐसा है तो आपको दिखता होगा कि यहाँ पर ये ग्रीन पार्ट्स कुछ ऐसे आपको यहाँ पर इस तरीके से ग्रीन पार्ट जो हैं आपको दिखते हैं। साथ साथ आपको देखने को मिलेगा कि इसी लीफ में साइड साइड से आपको हल्का हल्का रेडिश कलर भी देखने को मिलता है किसी किसी लीफ में, ठीक है, किसी किसी लीफ में शायद, और बीच में यहाँ पर आपको एक, एक जगह पे आपको यहाँ पर शायद आपको दिखे ना दिखे, यहाँ पर येलोइश पार्ट भी आपको देखने को मिल जाता है। तो कहने का मतलब है कि green parts as well as non green parts दोनों इस प्लांट में, दोनों इस लीफ में मौजूद हैं। तो हमने इसको यहाँ पर चुन लिया, ठीक है। वही चीज यहाँ पे कहता है कि thus both the control, uh, thus both the control and experimental aspects can be observed in the same leaf. तो यहाँ पर हम एक ही लीफ के अंदर दोनों चीजों का स्टडी कर सकते हैं। तो हमें पता चलता है कि इस वाले पार्ट में फोटोसिंथेसिस हो रहा है, इस वाले पार्ट में फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है। तो एक ही लीफ के अंदर हमें ये चीजें देखने को मिल जाती है। दैट इज वाई हम इस, इस तरीके के लीफ का यूज करते हैं। समझ में आ रही है चीजें? बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इसमें कॉन्सेप्ट देखने वाली चीज नहीं है। इसको भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकालो। फिर हम देखते हैं कि एक और क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा सकता है और चौथा क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री ये हो गया। चौथा क्वेश्चन हमसे कहा जा रहा है कुछ ऐसा कि चौथा क्वेश्चन हमसे कह सकते हैं, हमारे जो एक्सटर्नल आएंगे वो हमसे पूछ सकते हैं कि why should we decolourise a leaf before testing of, testing for starch. तो कह रहा है कि स्टार्च के टेस्टिंग के लिए, टेस्टिंग फॉर स्टार्च, स्टार्च के टेस्टिंग के लिए why should we decolourise a leaf, हम लोग किसी भी लीफ को डीकलराइज क्यों करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो हमें एक चीज हमें डिस्कस करना होगा, that is testing for starch. तो स्टार्च का टेस्ट किससे किया जाता है? तो स्टार्च का टेस्ट जो है वो किया जाता है आयोडीन टेस्ट से, ठीक है। इसको किस चीज से किया जाता है? तो ये होता है आयोडीन टेस्ट।
आयोडीन टेस्ट किसके लिए? तो ये कुछ और नहीं बल्कि testing for testing for starch. ये भी एक क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन अगर हमारे सामने आ गया तो इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं, पता कि आ, ये स्टार्च के लिए कौन सा टेस्ट हम करते हैं। तो स्टार्च के लिए सर एक्चुअली क्या है ना कि हम आयोडीन टेस्ट करते हैं। सर भी खुश, आप भी खुश, आपको मार्क्स पूरा पूरा, आपके ग्रेड्स अच्छे अच्छे। तो इसमें कहता है कि the green colour of the leaf will mask the blue black colour of starch. तो यहाँ पर आयोडीन टेस्ट हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, ब्लू ब्लैक कलर हमें देखने को मिला, ठीक है। इसलिए क्या होता है कि so removal of chlorophyll is essential to observe the results of iodine test. तो आयोडीन टेस्ट को आयोडीन टेस्ट को जांचने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसको डीकलराइज करना पड़ता है, ठीक है। आयोडीन टेस्ट का जो आउटकम है उसको जांचने के लिए फिर हमें इस चीज का टेस्ट करना पड़ता है, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन है, इसको भी आप नोट कर सकते हो। फिर हम इसके देखते हैं, इसके फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे? पांचवा क्वेश्चन हमसे कहता है कुछ ऐसा कि it is said that the process of photosynthesis is essential for survival of life on earth, give two reason. आपसे अब ये भी कह दिया, आपके एक्सटर्नल ने सवाल कर दिया कि ऐसा लगता है कि फोटोसिंथेसिस जो है इतना इसेंशियल है कि ये हेल्प करता है क्या, तो ये कह रहा है कि survival of life on earth में भी इसका बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि अगर फोटोसिंथेसिस अगर नहीं होगा तो हो सकता है कि लाइफ पे जो सर्वाइवल है, सर्वाइवल के लाइफ के जो डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म जो जी रहे हैं, जो सर्वाइव कर रहे हैं, उनका सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा। कैसे आप एक्सप्लेन कर सकते हो क्या? आपसे बोला कि दो रीजन दे दो, तो हम कह सकते हैं कि हाँ सर हम दो रीजन दे सकते हैं। रीजन कुछ ऐसा हो सकता है कि क्योंकि इसे हमें देखने को मिला है कि जब CO2 और H2O मिल रहे हैं, यहां पर हमने देखा था कि सनलाइट के प्रेजेंस में यहां पर C6H12O6 के साथ यहां पर H2O in the form of gas और साथ साथ O2 भी निकल रहा था। तो यही O2 तो है जिस O2 को क्या करते हैं हम एज अ क्या करते हैं, इसी O2 का तो हम अपने रेस्पिरेशन में यूज करते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन जो हमारे अंदर हो रहा है उसके लिए हम इसी O2 का तो यूज करते हैं। तो अगर ये प्लांट्स अगर O2 नहीं रिलीज करेगा तो फिर किस तरीके से हम अपना रेस्पिरेशन कर पाएंगे। साथ साथ क्या होता है कि ये वाला जो CO2 था, इस CO2 को ये एटमॉस्फेयर से कलेक्ट करता है। हम क्या करते हैं रेस्पिरेशन के दौरान इस O2 को लेते हैं और ये CO2 release करते हैं, और ये प्लांट्स क्या करते हैं इस प्रोसेस के दौरान इस CO2 को लेते हैं O2 को रिलीज करते हैं, और फिर इस O2 की मदद से क्या होता है, इस O2 की मदद से लिविंग ऑर्गेनिज्म रेस्पिरेशन कर पाते हैं। तो कह रहा है वही चीज कि for keeping balance of oxygen in the atmosphere all organism uses O2 and produces CO2 during respiration. Only photosynthesis uses CO2 and produces O2. तो यहाँ पे फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जहां CO2 को यूज करके O2 को रिलीज किया जाता है, ठीक है। दूसरा दो रीजन देना था तो दूसरा रीजन हम दे सकते हैं कि for constant trapping of sunlight energy to produce food. अब यहाँ पर अगर हम फूड चेन को अगर हम ध्यान से याद करें, अगर हम याद करें अपने फूड चेन को, फूड चेन को याद करें तो हमें पता चलता है, वहां पर हमने देखा था कि फूड चेन ऐसा होता है कि जहां पर हमें जहां पर एनर्जी का ट्रांसफर होता है, तो सबसे पहले यहाँ पर ट्रांसफर होता है प्रोड्यूसर्स को हमने देखा था, यहाँ पर हमने प्रोड्यूसर्स को देखा था। तो यहाँ पर क्या है, एनर्जी जो है कहीं ना कहीं सन से निकल करके आ रही थी, ठीक है, सन से, ये जो सन है हमारा, इधर से एनर्जी निकल करके आ रही थी, फिर इधर से फिर आगे दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म, उसके आगे कोई और, उसके आगे कोई और, इस तरीके से ये प्रोसेस चलता जा रहा था। तो वही कहता है कि the constant trapping of sunlight energy to produce food, all organism constantly lose energy in the form of heat. तो इस तरीके से फिर हम कह सकते हैं कि दूसरा रीजन ये हो सकता है। तो इस तरीके से हमारे पास ये रह गए पांच Viva क्वेश्चंस, ठीक है। एक एक करके हम क्या करते हैं, एक बार फटाफट पहले सबको रिवाइज कर लेते हैं, इन सारे क्वेश्चंस को हम रिवाइज कर लेते हैं। कौन से पांच क्वेश्चंस पॉसिबल है हमारे इस टॉपिक से? तो पहला क्वेश्चन है कि what is photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस सिंपली एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के दम से प्लांट्स जो हैं वो अपना फूड बना रहे हैं। सिंपल, CO2 का यूज करें, H2O को, CO2 और H2O का रिलीज यूज कर रहे हैं। साइट की बात की जाए तो क्लोरोप्लास्ट वो साइट है, मतलब green parts of the plant, और ग्रीन प्लांट जनरली लीव्स होते हैं, और लीव्स, लीव्स में कहां पे, तो क्लोरोप्लास्ट में। फिर कह रहा है कि वेरीगेटेड लीफ का क्यों यूज किया जाता है, तो जस्ट because कि ये ऐसे लीव्स हैं जिनमें कि ग्रीन एंड नॉन ग्रीन दोनों पार्ट्स मौजूद हैं, तो हमारे लिए काम करना आसान हो जाता है। स्टडी। चौथा क्वेश्चन हमसे पूछता है कि डीकलराइज क्यों करते हैं टेस्टिंग ऑफ स्टार्च, तो इसके लिए जो हम आयोडीन टेस्ट का यूज कर रहे हैं, तो फिर हम रिजल्ट के आउटकम्स को जानने के लिए हमें इस चीज को ये काम, हमें ये काम करना पड़ता है। फिर कह रहा है कि it is said that the process of photosynthesis is essential for survival of life on earth, give two reason. तो हमने बताया कि चूंकि प्लांट्स ही वो हैं जो जहां से क्या है कि हमें CO2 लेते हैं, O2 release करते हैं, तो प्लांट्स हमारा बहुत ही ज्यादा हेल्प कर रहे हैं इस चीज में। एक्सपेरिमेंट थ्री हमसे कहता है कि to show experimentally that carbon dioxide is given out during respiration. तो कहने का मतलब है कि रेस्पिरेशन के दौरान जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो रिलीज होता है, और हमें यही चीज बताना है। तो इसके लिए हमने एक्सपेरिमेंट किया, हमने अपने प्रैक्टिकल कॉपी में इस चीज को नोट किया, सब कुछ किया, अपने स्कूल में प्रैक्टिकल किया। अब हमारी बारी है कि हम इससे रिलेटेड कुछ Viva क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लें, ताकि जो एक्सटर्नल साहब आएंगे हमारे स्कूल में, हमारे एक्सटर्नल आएंगे, जो हमसे क्वेश्चन अराइज करेंगे Viva के, हम उनका बिल्कुल ही बिंदास तरीके से आंसर कर सकें। तो एक एक करके देखते हैं कि भाई हमसे इस टॉपिक से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस रेस्पिरेशन से रिलेटेड। तो सबसे पहले सर आपसे आएंगे और बोलेंगे कि आपने ये एक्सपेरिमेंट किया, आपका आंसर होगा सर हाँ हमने किया। तो आपने किया तो इसको आपको आपने क्या सीखा? आपने बोला कि सर हमने ऐसे ऐसे किया, ऐसे ऐसे किया, ऐसे ऐसे किया। तो चलिए आप ये बता दीजिए मुझे कि ये रेस्पिरेशन क्या होता है, रेस्पिरेशन से रिलेटेड है ना ये एक्सपेरिमेंट। तो हो सकता है पहला क्वेश्चन आपके सामने आ जाए कि बता दो भाई कि ये रेस्पिरेशन क्या होता है।
तो फिर हम क्या याद करेंगे कि रेस्पिरेशन क्या होता है। फिर हम याद है कि सर रेस्पिरेशन एक्चुअली एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के दम पे हम क्या करते हैं कि जो हमारे अंदर जो फूड मौजूद है, जिस फूड को हमने लिया है, उस फूड से हम फिर एनर्जी का रिलीज करवाते हैं। तो उस प्रोसेस को हम लोग रेस्पिरेशन के नाम से जानते हैं। ठीक है, क्या करते हैं कि एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि हम फूड से क्या करते हैं, एनर्जी को रिलीज करवाते हैं। तो कहने का मतलब है कि the process by which cell breaks down the food material to produce energy and CO2 is called respiration, cellular respiration. ठीक है, बेसिकली होता कुछ ऐसा है कि जो हमारा फूड है, फूड है जैसे कि लिखता है यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट, तो कहने का मतलब है कार्बोहाइड्रेट क्या है, C C six H twelve O six, ये हमारा कार्बोहाइड्रेट हो गया। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट कहने का मतलब होता है क्या कि एक्चुअली कार्बोहाइड्रेट वो होते हैं जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मौजूद होते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट होते हैं। तो यहाँ पर C six H twelve O six क्या है, एक कार्बोहाइड्रेट है हमारे साथ। यहाँ पर क्या होता है, एक्चुअली ऑक्सीजन आता है और क्या करता है इस फूड का, ये चूंकि ये क्या है, ये ग्लूकोज है, ये ग्लूकोज है, फूड का फॉर्म है, तो इसको क्या करेगा, ये तोड़ने की कोशिश करेगा और फाइनली इसमें कैसे तोड़ देता है इसको, तो ये CO2 plus H2O में ये इसे तोड़ता है और यहाँ पर क्या होता है 38 ATPs, यहाँ पर क्या है 38 ATP जो है वो निकल करके आता है। एक सवाल और हमसे पूछा जा सकता है कि बताओ इस ATP का फुल फॉर्म क्या है, तो ATP का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। क्या होता है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। क्या होता है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। इस चीज को हम याद कर लेंगे। ठीक है, तो 38 ATPs यहां पर निकल करके आते हैं। This is respiration. वही चीज कह रहा है कि एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि सेल जो होता है, cell break down food material, food material जो ग्लूकोज के फॉर्म में कार्बोहाइड्रेट है ये एक तरीके का, and produces energy, energy in the form of ATP. ये ATP 38 ATP क्या है, तो ये क्या है, ये एनर्जी का फॉर्म है, ये एनर्जी है। ठीक है, ये एनर्जी है, इस एनर्जी को साथ साथ CO2 निकल रहा है हमारा, ठीक है, is called respiration. ठीक है, तो यही रेस्पिरेशन होता है, कुछ नहीं है सर, जो हमने फूड लिया था इस फूड से क्या करना है, मुद्दा क्या होता है इस फूड से कि इस फूड से हम एनर्जी ले सके। ऐसा होता है कि अगर आप सुबह से शाम तक खा, सुबह से आप शाम तक खाना ना खाओ और शाम को बोला जाए कि चलो आप एक किलोमीटर की दौड़ लगा दो, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं थकान ज्यादा आ जाएगी। कहने का मतलब ये है कि सुबह से आपने खाया नहीं है, तो सुबह से आपने खाया नहीं है तो आपके अंदर जो जितना रेस्पिरेशन तो ऐसे चल ही रहा है, लगातार चल रहा है, लेकिन चूंकि आपके अंदर ये चीज मौजूद नहीं है फिलहाल, तो क्या हुआ कि आप that amount of energy नहीं प्रोड्यूस कर पाएंगे और आप जल्दी थक जाएंगे। और अगर आपने सुबह से खाया है, जैसे आप नॉर्मल रूटीन में रहते हो और शाम को बोला जाए कि दो किलोमीटर की दौड़ लगा दो, तो शायद आपके लिए चीजें आसान हो जाएंगी, क्योंकि आपके अंदर उतना प्रॉपर एनर्जी जो है वो बन रहा होगा। समझ में आ रही है चीजें? तो ये होता है रेस्पिरेशन। सर ने हमसे बोला रेस्पिरेशन क्या है, हमने सर को आंसर कर दिया कि सर कुछ नहीं, ये छोटा सा प्रोसेस है। इस प्रोसेस ऐसे तो है ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, कहने का मतलब है कि एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के नाम पे जो फूड हमने लिया है, इस फूड से फिर हम क्या करेंगे, एनर्जी को रिलीज करवाएंगे, इस फूड का ब्रेकडाउन होगा और फिर इस फूड से हम क्या करेंगे, एनर्जी को निकालेंगे, एनर्जी, फिर उस एनर्जी का हम लोग डिफरेंट एक्टिविटीज में हम लोग उसको यूटिलाइज करते हैं।
सो ये रहा रेस्पिरेशन, इसको नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो कि फिर बाद में पढ़ करके हम अपने इस एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री जो है हमारा उसका ये पहला क्वेश्चन है कि फिर बाद में हम एक छोटा सा रिवीजन करके हम अपने वाइवा एग्जाम के लिए जा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। तो कहता है कि state the difference between respiration and photosynthesis. तो रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस के बीच में हमें डिफरेंस बताना है। अगर हम बात करें कुछ रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस की, तो हमें याद है कि फोटोसिंथेसिस अगर हम यहां पर इस तरीके से लिखने जाएं तो अगर हम यहां पर फोटोसिंथेसिस की बात करें, एक तरफ हम लिख देते हैं यहां पर फोटोसिंथेसिस और एक तरफ हम यहां पर लिख देते हैं रेस्पिरेशन। ठीक है, रेस्पिरेशन। ठीक है, हमें फोटोसिंथेसिस में देखने को मिला था कि यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड था वाटर के साथ और ये मिलकर के फाइनली हमारा C six H twelve O six ये बना रहा था। इधर हमें C six H twelve O six जो मिला, इधर से बना बनाया, फिर हमने इसको सी ओ टू में तोड़ दिया। तो कहने का मतलब कुछ ऐसा है कि यहां पर हमें देखने को मिल रहा है कि छोटे छोटे चीजों को लेकर के एक बड़ा मॉलिक्यूल हम बना रहे हैं और यहाँ पे इस बड़े मॉलिक्यूल को हम लोग छोटे टुकड़ों में तोड़ रहे हैं। ठीक है, और एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस को कहते हैं मेटाबॉलिज्म। तो मेटाबॉलिज्म क्या होता है? एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि जो बॉडी के अंदर डिफरेंट डिफरेंट केमिकल एक्टिविटीज चल रही हैं उसे हम लोग मेटाबॉलिज्म के अंदर रखते हैं। दैट इज कैटाबॉलिज्म हो गया, एनाबॉलिज्म हो गया, ये मिलकर के बना रहे क्या? तो ये मिलकर के बना रहे हैं मेटाबॉलिज्म। ठीक है, तो ये हम समझ गए। अब हमसे डिफरेंस पूछ रहा है, रेस्पिरेशन में क्या कर रहे हैं हम? एनर्जी का सिंथेसिस करवा रहे हैं। फोटोसिंथेसिस में क्या हो रहा है? हम फूड का सिंथेसिस करवा रहे हैं। इस फोटोसिंथेसिस के मदद से जिस फूड को हम बना रहे हैं इसी फूड को यूज करते हैं हम इस वाले प्रोसेस में फॉर एनर्जी। ठीक है, तो यही कहानी है टोटल। कहता है वही कुछ ऐसा कि respiration is a catabolic process and photosynthesis is anabolic process. मतलब वही चीज यहां पर बोल दिया कि ये जो फोटोसिंथेसिस है यहां पर देख रहे हैं कि हम छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़ करके एक बड़ा मॉलिक्यूल बन रहा है। सो हमने इसको क्या नाम दिया? हमने इसे एनाबॉलिक प्रोसेस नाम दिया। और वहीं यहां पर एक बड़े मॉलिक्यूल को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा जा रहा है तो हमने इसे कैटाबॉलिक प्रोसेस का नाम दिया। बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन था, अगर आपके वाइवा में आपके एक्सटर्नल आपसे ये क्वेश्चन पूछते हैं तो हम इसका बिंदास तरीके से आंसर आप कर सकते हो। इसको भी आप नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर बाद में रिवीजन करने बैठो तो बहुत जल्दी आपसे हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ कि उधर हमारे एक्सटर्नल साहब हमसे क्या पूछ सकते हैं। हमारे सर हमसे ये पूछ सकते हैं कि बताओ जरा तुमने इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया है? हाँ सर किया है। सब कुछ जानते हो? हाँ जानते हैं। तो जानते हो तो ये बताओ कि sir why are germinating seeds and floral buds used to demonstrate experiments on respiration. तो रेस्पिरेशन के ऊपर जब हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो इस दौरान जर्मिनेटिंग सीड्स या फिर फ्लोरल बर्ड्स का यूज किया जाता है। ऐसा क्यों?
तो ध्यान से देखो तो ये जर्मिनेटिंग सीड जो हैं या फिर फ्लोरल बर्ड्स की बात की जाए तो ये वो समय होता है, वो दौर होता है जिस समय ये जर्मिनेटिंग सीड जो है बिल्कुल ही ज्यादा ग्रोथ रेट में, अपने ग्रोथ वाले सिचुएशन में होता है। मतलब कि इनमें ग्रोथ का जो है ना रेट, हायर ग्रोथ रेट होता है यहाँ पर इस समय इनमें, ठीक है, ग्रोइंग स्टेज होता है इनका। तो चूंकि इनका ग्रोइंग स्टेज होता है तो इसके लिए इनको क्या होता है, ग्रोइंग स्टेज के लिए इनको एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो हाई होती है। और एनर्जी की रिक्वायरमेंट हाई होती है तो एनर्जी, ज्यादा एनर्जी के लिए क्या करेंगे, ये रेस्पिरेशन जो है वो, रेस्पिरेशन का जो इनके अंदर जो रेट है, रेस्पिरेशन का जो रेट है वो भी इनके अंदर बढ़ा हुआ होगा। तो मतलब कहने का है कि यहां पर बात की जा रही है that is, that is about active respiration. यहां पर हम बात कर रहे हैं किस चीज का, तो हम यहां बात कर रहे हैं एक्टिव रेस्पिरेशन का। तो यहां पर एक्टिव रेस्पिरेशन जो है वो ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। और एक्टिव रेस्पिरेशन जब ज्यादा देखने को मिलेगा तो हमारा ये जो रेस्पिरेशन पे जो ये हमारा जो भी रिजल्ट होगा, हम उसे जो भी एक्सपेरिमेंट हम कर रहे हैं, हमारे लिए, अ, रिजल्ट का पता लगाना ज्यादा आसान हो जाएगा। तो कहता है क्या कि जर्मिनेटिंग सीड्स हैं या फिर फ्लोरल बर्ड्स हैं are under rapid growth period, so they carry out active respiration. तो ये चूंकि रैपिड ग्रोथ पीरियड के दौ-, में होते हैं ये, तो इनके अंदर एक्टिव रेस्पिरेशन होता है। और जब एक्टिव रेस्पिरेशन होता है तो फिर हमारे लिए एक्सपेरिमेंट करना आसान हो जाता है, हमारे लिए रिजल्ट्स की फाइंडिंग करना आसान हो जाता है। हम जल्दी से अपना ऑब्जर्वेशन कर लेते हैं, कंक्लूजन बना लेते हैं, रिजल्ट हमें मिल जाता है। तो इस तरीके से हमने तीन क्वेश्चंस को किया। चौथा क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा सकता है, चौथा क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है क्या कि वाई ग्रीन लीव्स और, uh, ग्रीन लीव्स और other green parts of a plant are not used to demonstrate the process of respiration. साथ साथ ये भी होता है कि रेस्पिरेशन के लिए हम लोग नॉन ग्रीन पार्ट्स का यूज करते हैं, ग्रीन पार्ट्स का यूज नहीं करते। क्यों नहीं करते कि अब देखो रेस्पिरेशन में, रेस्पिरेशन में क्या हो जाएगा, रेस्पिरेशन में एक्चुअली हो जाएगा कि जब हम यहां से C six H twelve O six को हम लोग यहां से एनर्जी निकालेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा इधर से, तो क्या हो जाएगा। और फिर यहां पर क्या है कि हम अगर हम ग्रीन पार्ट्स पे स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, ग्रीन पार्ट्स पे अगर हम स्टडी कर रहे हैं तो ग्रीन पार्ट्स में क्या हो रहा होता है, तो ग्रीन पार्ट्स में होता है फोटोसिंथेसिस। ग्रीन पार्ट्स में कहां हो रहा होता है, तो ग्रीन पार्ट्स में हो रहा होता है फोटोसिंथेसिस। अब ये जो भी यहां पर CO2 बनेगा, इस CO2 को ये यूज कर लेगा, कहां, तो ये CO2 plus H2O को यूज कर लेगा, कहां, किस चीज के लिए, तो अपना फूड बनाने के लिए। तो ग्रीन पार्ट्स का, ग्रीन पार्ट्स का अगर हम यूज करते हैं तो पता चलेगा कि जो हमारा ये निकल करके आया था CO2, उसका तो इसने यूज कर लिया, तो फिर हमारे लिए रिजल्ट्स की फाइंडिंग करना मुश्किल हो जाएगा, हमारे लिए चीजें परेशानी वाली हो जाएंगी, इसलिए हम नॉन ग्रीन पार्ट्स का यूज करते हैं।
कह रहे हैं ग्रीन लीव्स और green part of a plant utilize CO2 during photosynthesis, hence CO2 produces during respiration may not be detected. तो रेस्पिरेशन के दौरान जो CO2 प्रोड्यूस हो रहा है वो हम डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए हम क्या करते हैं कि नॉन ग्रीन पार्ट्स का यूज करते हैं। नॉन ग्रीन पार्ट्स का यूज करते हैं, वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहे हैं तो वो CO2 को यूज नहीं करते हैं, एज इट इज हमें फिर जो रिजल्ट है वो हमें मिल जाता है। ठीक है, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है, इसको भी आप नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकालो। फिर हम पांचवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि पांचवा क्वेश्चन हमसे क्या पूछ सकता है, हमारे एक्सटर्नल साहब हमसे क्या पूछ सकते हैं। तो हमसे ये पूछ सकते हैं कि why should the germinating seed be kept moist during respiration experiment. तो रेस्पिरेशन के एक्सपेरिमेंट के दौरान ये जो जर्मिनेटिंग सीड्स हैं इनको हम लोग मॉइस्ट क्यों रखते हैं? तो मॉइस्ट हम इसे इसलिए रखते हैं ताकि इनका ग्रोथ जो है उसमें आसानी से हो सकता है। कहता है germinating seeds require moisture for growth. तो मुद्दा है बस ग्रोथ का, ग्रोथ के लिए इनको मॉइस्चर चाहिए। In absence of moisture seed will dry up and the rate of respiration decline significantly. अब क्या करता है कि ग्रोथ को हमें मेंटेन रखना है। ग्रोथ को क्यों मेंटेन रखना है? क्योंकि जब ये ग्रोथिंग, ग्रोथ वाले स्टेज में होगा तो ग्रोथ वाले स्टेज में होगा तो हमारा क्या है, ये एक्टिव रेस्पिरेशन हमें शो करके दे, करके देगा। एक्टिव रेस्पिरेशन शो करेगा तो हमारा जो एक्सपेरिमेंट है, ये एक्सपेरिमेंट हमारा जो हम चल रहा है इसमें हमारा रिजल्ट हमें आसानी से मिल जाएगा। तो इसके लिए मॉइस्चर चाहिए। अगर हम मॉइस्चर को हटा देंगे तो ग्रोथ पे इफेक्ट पड़ेगा, ग्रोथ पे इफेक्ट पड़ेगा तो इसके, इसके कारण क्या है, रेट ऑफ रेस्पिरेशन जो है, ये रेट ऑफ रेस्पिरेशन ये डाउन हो जाएगा, और जब रेट ऑफ रेस्पिरेशन डाउन हो जाएगा तो फिर हमारा जो रिजल्ट है वो हमें नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए इसे क्या रखना है, इसे मॉइस्ट रखना है। ठीक है, क्यों मॉइस्ट रखना है? ताकि हम अपने इस एक्टिव रेस्पिरेशन को कंटिन्यू कर सकें और हमारा जो रिजल्ट है वो हमें मिल जाए। सिंपल सी बात है। ठीक है, इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं, एक और क्वेश्चन है हमारे पास इस टॉपिक से। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बता दो, सिंपल सिंपल में बता दो कि एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन के बीच में क्या डिफरेंस है। What is the difference between aerobic and anaerobic respiration. तो एरोबिक रेस्पिरेशन की बात करें तो जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है उसे हम लोग एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं, और जो ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है उसे हम लोग एनएरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। यहाँ पर फूड का कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है और यहाँ पे इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होता है। और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर जो एनर्जी है वो एनर्जी जो है वो ज्यादा प्रोड्यूस होता है, यहाँ पर एनर्जी जो है वो, एनर्जी की बात करें तो यहाँ पर कम प्रोड्यूस होता है। जनरली टू एटीपीज का यहाँ पर देखने को मिलता है और इस वाले केस में हमें थर्टी एट एटीपीज देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर क्या होता है कि डिफरेंस है aerobic respiration and anaerobic respiration का। एक बार हम इसे क्विक रिवीजन करना चाहेंगे, क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि हमारे जितने भी छह क्वेश्चंस थे इसमें उनका क्या कहानी है। तो पहला क्वेश्चन है रेस्पिरेशन का, ये कुछ नहीं, एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के हेल्प से फूड से हम एनर्जी को लेने वाले हैं।
अगर हम रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस का डिफरेंस की बात करें तो रेस्पिरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि हम क्या कर रहे हैं, जिसमें हम लोग फूड को तोड़ रहे हैं और फूड को तोड़ रहे हैं और उससे हम लोग एनर्जी ले रहे हैं। और फोटोसिंथेसिस ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि हम लोग छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स को जोड़ के एक बड़ा मॉलिक्यूल बना रहे हैं। तो कहने का मतलब एक रेस्पिरेशन कैटाबॉलिक प्रोसेस है और फोटोसिंथेसिस एनाबॉलिक प्रोसेस है। तीसरा कहता है कि जर्मिनेटिंग सीड जो होता है और फ्लोरल बर्ड जो होता है, इसको हम लोग क्यों यूज करते हैं? तो इसको इसलिए यूज करते हैं क्योंकि ये अपने ग्रोथ स्टेज में होते हैं और ग्रोथ स्टेज में होते हैं तो इनमें एक्टिव रेस्पिरेशन होता है, तो एक्टिव रेस्पिरेशन होता है तो हमारे लिए रिजल्ट्स की फाइंडिंग करना आसान हो जाएगा। दैट इज वाई हम इसका यूज करते हैं। फिर कहता है कि, अ, ग्रीन लीव्स जो हैं, वाई ग्रीन लीव्स और other green parts of the plant are not used to demonstrate the flower process of respiration, क्योंकि जब हम ग्रीन पार्ट्स का यूज करेंगे तो इस प्रोसेस के दौरान जो हमारा जो CO2 निकल करके आएगा, किस प्रोसेस के दौरान, रेस्पिरेशन के दौरान, उस CO2 को यूज कर लिया जाएगा by green parts for photosynthesis. तो हम, हम फिर कैसे उस, अ, जो डिटेक्शन है वो CO2 का वो नहीं हो पाएगा, इसलिए हम नॉन ग्रीन पार्ट्स का यूज करते हैं। ठीक है, फिर कह रहा है कि why should germinating seeds kept moist during respiration. तो मॉइस्ट हम इसलिए रखते हैं क्योंकि मॉइस्चर के कारण क्या होगा, जर्मिनेटिंग सीड्स का जो ग्रोथ है वो मेंटेन रहेगा, और जब ग्रोथ में ये रहेंगे तो ये एक्टिव रेस्पिरेशन करेंगे, और जब ये एक्टिव रेस्पिरेशन करेंगे तो हमारा रिजल्ट हमें मिल जाएगा। अगर मॉइस्चर हटा दोगे तो धीरे-धीरे इनका ग्रोथ जो है वो उस पर इफेक्ट पड़ेगा, और जब ग्रोथ धीरे-धीरे कमेगा तो फिर रेस्पिरेशन का रेट कम जाएगा और फिर हमें रिजल्ट हमारा जो है वो उतना नहीं मिल पाएगा जो हमें चाहिए था। एरोबिक और एनारोबिक के बीच का डिफरेंस, एरोबिक जो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो, एनारोबिक जो ऑक्सीजन के एब्सेंस में हो। एरोबिक जिसमें कि कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो रहा है फूड का, एनर्जी 38 एटीपी हमें मिल रहा है, एनारोबिक रेस्पिरेशन में 2 एटीपी मिल रहा है, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन है फूड का। ठीक है, सबसे पहले हमें देख लेना है कि हमारा एक्सपेरिमेंट नंबर 4 हमसे कहता क्या है, एक्सपेरिमेंट नंबर 4 की डिमांड क्या है, एक्सपेरिमेंट नंबर 4 हमसे चाहता क्या है। तो एक्सपेरिमेंट नंबर 4 का एम है कुछ ऐसा कि टू स्टडी, हमें स्टडी करना है to study binary fission in amoeba and budding and budding in yeast with the help of prepared slide. तो हमें स्लाइड प्रिपेयर करना है, स्लाइड प्रिपेयर करके हमें अमीबा के अंदर होने वाले बाइनरी फिजन को देखना है, और एक और चीज है दैट इज कि ईस्ट के अंदर होने वाले बडिंग को देखना है। अगर हम अपने एम को अगर ध्यान से देखें तो हम समझ जाएंगे कि हमारे रिप्रोडक्शन वाले पार्ट से, हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस वाले चैप्टर से है ये क्वेश्चन, ये टॉपिक। साथ में यहां पर बाइनरी फिजन की बात की जा रही है, मतलब कि ये टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात किया जा रहा है। साथ साथ हम बात कर रहे हैं बडिंग के बारे में, तो ये भी एक काइंड ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, मतलब कि हमें जो भी यहाँ पर जो हमारा प्रैक्टिकल का टॉपिक है ये एसेक्सुअल, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है। और हमारे पास दो केस है, एक हमारे पास अमीबा के अंदर बाइनरी फिजन होता है, हम जानते हैं, हम जानते हैं कि अमीबा एक यूनिसेलुलर है और इसके अंदर ब-, बाइनरी फिजन होता है, और ईस्ट के अंदर बडिंग होता है, हम जानते हैं, और इसका हमें प्रिपेयर करना है स्लाइड। आपने अपनी स्कूल में इसको परफॉर्म किया होगा, आपने स्कूल में इसके बारे में डिटेल स्टडी की होगी, लैबोरेटरीज में आपने काम किया होगा, और आज हम उसी एक्सपेरिमेंट के वाइवा क्वेश्चन के साथ डील करने वाले हैं। ठीक है, सिंपल सिंपल अगर हम देख ले तो ईस्ट के बडिंग के अंदर ये एक ईस्ट का सेल हमें देखने को मिल रहा है। ईस्ट के सेल में क्या हो रहा है, इस तरीके से एक बर्ड का डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रहा है। ये नॉर्मल था, इस तरीके से एक बर्ड का डेवलपमेंट दिख रहा है। साथ साथ हमें यहाँ पर दिख रहा है कि इस तरीके से इस वाले रीजन में प्रेशर आ रहा है और एक यहाँ पर एक नया बर्ड देखने को मिला। इस बर्ड के ऊपर एक और बर्ड निकला, इसके ऊपर एक और, एक हमें यहाँ पर चेन देखने को मिला, चेन ऑफ बर्ड्स, जो कि यहाँ पर हमें ये चीज बता रहा है। अगर अमीबा की बात करें तो इसका कोई परफेक्ट शेप नहीं है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। ये पेरेंट अमीबा अगर हमारे पास है, ये इसका न्यूक्लियस है। तो सबसे पहले एक सेल को सिंपल सिंपल बात अगर हम करें तो इस एक सेल को टूटना है दो सेल में, तो सबसे पहले इसका न्यूक्लियस डिवाइड होगा और इसको हम लोग कैरियोकाइनेसिस के नाम से जानते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं इलोंगेशन हो रहा है न्यूक्लियस के अंदर इस तरीके से, तो न्यूक्लियस यहाँ पर डिवाइड हो गया, कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट है। अब न्यूक्लियस के बाद साइटोप्लाज्म को डिवाइड होना होगा और फिर साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है by the process of cytokinesis, और फिर यहाँ पर दो डॉटर सेल्स हमें देखने को मिल गया। तो दिस इज द प्रोसेस कि किस तरीके से होता है हमारा, किस तरीके से होता है हमारा ईस्ट के अंदर बडिंग और किस तरीके से होता है हमारा अमीबा के अंदर binary fission. Short and sweet. अब इससे देखते हैं हमसे कौन-कौन से वाइवा क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपसे, आप जब प्रैक्टिकल करेंगे, आपके सामने जो एक्सटर्नल सर आएंगे, आपके सामने बैठेंगे, आपसे पूछ सकते हैं कि आपने रिप्रोडक्शन चैप्टर पढ़ा, हाँ हमने पढ़ा, आपने कौन सा एक्सपेरिमेंट किया, तो हमारा सर एक्सपेरिमेंट का टॉपिक जो था हमें बताना था ईस्ट के अंदर होने वाले बडिंग को, और हमें बताना था कि अमीबा के अंदर जो बाइनरी फिजन होता है इस चीज के बारे में। ओके, तो सर का दिमाग कहेगा कुछ ऐसा कि चलो तो ये काम करो, तुम बताओ कि ये जो बाइनरी फिजन है या फिर यहाँ पर जो तुम्हें बडिंग देखने को मिला ये किस तरीके का रिप्रोडक्शन है। तो तुमने बोल दिया कि सर ये टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, ठीक है। तो फिर सर तुमसे पूछ सकते हैं कि बताओ कि अगर ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो how asexual reproduction is differ from sexual reproduction. एक क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है, हमसे सर क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच में डिफरेंस क्या है, इसके बारे में हमें बताना है। अगर हम इसके डिफरेंस की बात करें तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स हैं। अगर हम लोग यहां पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को अगर हम यहां पर रखते हैं इस तरीके से, और एक तरफ अगर हम रखते हैं अपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को, ठीक है, एक तरफ अगर हम रखते हैं अपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को, तो हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स बन जाते हैं कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि सिंगल पेरेंट इज सफिशिएंट, कि वो एक सिंगल पेरेंट जो है वो अपने यंग वंस को जन्म दे देता है। तो यहां पर क्या है, एक यहां पर हमें देखने को मिला क्या, तो यहां पर हमें देखने को मिला सिंगल पेरेंट, ठीक है। यहां पर हमें देखने को मिलता है कपल ऑफ पेरेंट की जरूरत है, कपल ऑफ पेरेंट की जरूरत है यहां पर हमें। कहने का मतलब है कि एक मेल है और दूसरे को फीमेल होना होगा, ये जरूरत है कि अगर ऐसा नहीं है तो हम यहाँ पर किसी भी नए ऑफ स्प्रिंग का जन्म नहीं हो सकता है, हम जान रहे हैं। यहाँ पर क्या है, ये अपने माँ बाप से बिल्कुल कॉपी दिखते हैं, तो ये कैसे होते हैं, उनके क्लोन होते हैं। अगर इनकी बात करें तो ये थोड़ा सा वेरिएशन हमें दिखाते हैं, ये इसका छोटा सा इसके बारे में डिस्कशन हो गया, हो गया कि नहीं। यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर गैमेट के फॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पर गैमेट का अगर फॉर्मेशन हो भी जाता है उन लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, लेकिन उनका फ्यूजन नहीं होना है, तो गैमेट के फ्यूजन की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर गैमेट के फ्यूजन को छोड़ो, फॉर्मेशन हो जाता है तो हो जाता है, लेकिन इसके फॉर्मेशन की भी जरूरत यहाँ पर नहीं है। फॉर्मेशन हो रहा है तो भी ठीक है, जैसे कि एंजियोस्पर्म्स में जो कि हमारे प्लांट्स है उनके अंदर फ्लावर्स बन रहा है, उनके अंदर गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन हम भी हम भी एसेक्सुअल मोड से उनके अंदर रिप्रोडक्शन करवा रहे होते हैं। तो यहाँ पर गैमेट बन रहा है उन प्लांट्स में, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें इसके बनने से कोई मतलब भी नहीं है। वहीं अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर गैमेट जो है वो बनते भी हैं और गैमेट बनते भी हैं और फ्यूज भी होते हैं। तो इसके बारे में कुछ चीजें तो हम ये दो तीन पॉइंट बता देंगे, सर बोलेंगे वो बहुत अच्छा, तुम तो जान रहे हो इसके बारे में कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सर क्या है। तो वही यहाँ पर कहता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में यहाँ पर लिखा है क्या है कुछ, कि पहले ये देख लेते हैं, that single parent couple of parent clone है, वेरिएशन आ रहा है, इस तरीके से इसको नोट कर सकते हो, ठीक है। फिर मुद्दा यहाँ पर ये उठ के आ जाएगा यहाँ पर कि वही चीज यहाँ पे कहता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में only one parent is involved. किसमें? तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो वन पेरेंट इन्वॉल्व है, अकेले सफिशिएंट है एक नए ऑफस्प्रिंग को जन्म देने के लिए। क्लियर? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो हमें दो पेरेंट्स चाहिए ही, और इस दो पेरेंट में भी हमारे पास एक हमें मेल पेरेंट की जरूरत है और दूसरा हमें फीमेल पेरेंट की जरूरत है, ठीक है। फीमेल पेरेंट की यहां पर हमें जरूरत है, ठीक है। फिर कहता है कि मियोसिस इज नॉट इन्वॉल्व, यहां पर मियोसिस नहीं इन्वॉल्व है। मियोसिस कहने का मतलब है कि हमें देखो बनाना होता है गैमेट, ठीक है, और जब हम गैमेट बनाते हैं तो याद होगा कि जब हम इस तरीके से कुछ लिखते हैं, जब हम लिखते हैं स्पर्म की कहानी, जब हम लिखते हैं स्पर्म प्लस ओवम, ओवम यहां पर आगे जाकर के ये जो जाइगोट बनाता है, इसमें हम यहां पर लिखते हैं दैट इज कि sperm N ovum N zygote two N, ऐसा हम लिखते थे, याद है क्या कुछ? इसका कहने का मतलब है कि नॉर्मल इंसान की अगर हम बात करें तो एक्चुअली तो वो टू एन होता है, डिप्लॉयड होता है, लेकिन जब इसके अंदर गैमेट बनता है तो उसके गैमेट में हमें कैसा देखने को मिलता है, एन और एन ऐसा देखने को मिलता है। मतलब कि नंबर है जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ये हाफ हो जाते हैं, और इस तरीके के सेल डिवीजन को हम लोग कहते हैं रिडक्शनल डिवीजन रिडक्शनल डिवीजन, या फिर हम इसे कह सकते हैं, या फिर हम इसे कह सकते हैं क्या, तो हम इसे मियोसिस कहते हैं, ठीक है। तो गैमेट तो बन रहा है हमारा इस वाले केस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, तो यहां पर हमें मियोसिस करवाना होगा, लेकिन इस वाले केस में गैमेट नहीं बन रहा है तो मियोसिस की कोई जरूरत नहीं है, तो वही लिखता है मियोसिस not involve, और यहां पे लिखता है कि मियोसिस बिल्कुल इन्वॉल्व है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें कहता है कि it is a rapid mode of reproduction, मतलब कहने का है कि जल्दी जल्दी हो जाएगा, बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। लेकिन इसकी बात की जाए तो ये बहुत ही स्लो प्रोसेस है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्लो प्रोसेस है, स्लो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, क्योंकि ज्यादा एडवांस मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए सेक्सुअल एसेक्सुअल के बीच के डिफरेंस को, तो आप बहुत अच्छे से समझा सकते हैं और पूरा पूरा ग्रेड उठा सकते हैं, ठीक है। आगे चले, दूसरा क्वेश्चन हमसे क्या पूछ सकते हैं हमारे एक्सटर्नल वाले सर? दूसरा क्वेश्चन हमसे ये पूछ सकते हैं कि चलो बताओ, तुमने तो इन दोनों के बीच में बाइनरी फिजन भी करवाया है, आ, मतलब बाइनरी फिजन भी इधर परफॉर्म किया है, बडिंग भी किया है, तो अब तुम ये बताओ कि इन दोनों के बीच में तुम्हें क्या डिफरेंस देखने को मिला, कि मतलब तुम्हें यहां पर what is the two difference between binary fission and budding. चूंकि viva का क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा नहीं पूछना होता इसमें, छोटा छोटा क्वेश्चन होता है और छोटे छोटे आंसर होते हैं, क्योंकि आपके पीछे बहुत सारे और भी स्टूडेंट्स बैठे होते हैं और भी बहुत सारे चैप्टर हैं, तो बहुत सारा चीजें होती हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं। That is why कि यहाँ पर हमें शॉर्ट में काम करना होता है। तो फिर अगर हम यहाँ पे बहुत ज्यादा लिखेंगे तो थ्योरी में क्या होगा, तो सिंपल सिंपल हमसे बताना है कि बाइनरी फिजन और बडिंग में क्या होता है। तो वही चीज हम यहाँ पे देखेंगे कि बाइनरी फिजन में सर कुछ नहीं कि कोई एक सेल है, एक सेल है, इस सेल में क्या होता है, कहानी कुछ ऐसा कि ये एक जो सेल है ये फिर आगे जाकर के दो छोटे छोटे सेल्स में टूट जाता है। सो इसे हम लोग बाइनरी फिजन का नाम देते हैं। और यहाँ पर अगर हम बडिंग की बात करें तो अगर ईस्ट को उठा लेते हैं सर, तो यहाँ पर क्या होता है कि इस ईस्ट में क्या होता है, एक नया यहाँ पे बर्ड देखने को मिलता है। हो सकता है कि इस बर्ड के ऊपर एक और बर्ड हमें इस तरीके से देखने को मिले, तो ये बहुत सारे बर्ड्स देखने को मिलते हैं। सो दिस इज बडिंग, ठीक है। साथ साथ हमें सर यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर जो पेरेंटल आइडेंटिटी है वो यहाँ पे लॉस हो गई, क्योंकि अब हमें इन दो ऑफस्प्रिंग का जब जन्म हो चुका है तो हमें पेरेंट्स जो हैं वो दिख नहीं रहे हैं, पेरेंट्स गायब हो चुके हैं क्योंकि ये दोनों डॉटर सेल्स में इक्वली जा चुके हैं। लेकिन इसमें बात करें कि ये नए बर्ड्स भले ही बन गए, ये नया बर्ड बन चुका है, लेकिन अभी भी ये वाला जो पेरेंट था वो कंटिन्यू हो रहा है, तो इसमें पेरेंटल आइडेंटिटी हमें दिख रही है। वही चीज कहता है कि अगर हम बाइनरी फिजन की बात करें तो it is a type of asexual reproduction in which the parental identity is lost. Parental identity loss हो गया यहाँ पे। लेकिन बडिंग की बात करें तो it is a type of asexual reproduction in which the parental identity is not lost. तो बडिंग एक ऐसा है जिसमें कि पेरेंटल आइडेंटिटी लॉस नहीं होता, वो कंटिन्यू करता है। हमें ये डायग्राम क्लियर बता रहा है। अगर हम लोग बाइनरी फिजन की बात करें तो कहता है generally present in the unicellular organism, example bacteria, yeast and euglena. तो ये जनरली यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में मौजूद होता है। लेकिन अगर हम बडिंग की बात करें तो ये यूनिसेलुलर में भी पाया जाता है और मल्टीसेलुलर में भी पाया जाता है। यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल ईस्ट और मल्टीसेलुलर का एग्जाम्पल हाइड्रा। तो हाइड्रे में और ईस्ट में इसमें ये पाया जाता है। किसमें? तो हाइड्रा में बडिंग हो रहा है, that is multi cellular, और ईस्ट में भी बडिंग हो रहा है जो कि है यूनिसेलुलर। लेकिन इस वाले केस में जो binary fission है वो हमें यूनिसेलुलर में ही देखने को मिलता है। तो ये रहा इसका एग्जाम्पल्स, इसको भी आप नोट कर सकते हो, एक खट से आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, क्योंकि अगर हमसे ये क्वेश्चन अगर पूछा गया तो हम इसका भी आंसर कर देंगे, है कि नहीं। अब आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। समझ में आ रही है? अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप डाउट पूछ सकते हैं हमसे। इसके बाद हमारे पास तीसरा क्वेश्चन सर हमसे पूछ सकते हैं कि चलो अच्छा ये भी क्वेश्चन का जवाब तुमने दे दिया, अब तुम जवाब देकर बताओ कि what is the major difference between budding in yeast and hydra. अब पिछला क्वेश्चन था कि तुमने binary fission और बडिंग के बीच में डिफरेंस बता दिया, अब मैं बडिंग के अंदर ही तुमको कंफ्यूज करूंगा, क्योंकि बडिंग के अंदर तुमने यहां पर एक पॉइंट मुझे बताया कि ये बडिंग जो है ये यूनिसेलुलर में भी हो रहा है और मल्टी सेलुलर में भी हो रहा है। तो तुमने कहा सर हाँ ये मल्टी सेलुलर में भी हो रहा है और यूनिसेलुलर में भी हो रहा है। तो अब एक बात तुम बताओ कि ये जो बडिंग जो तुमने ईस्ट और हाइड्रा में बताया कि यूनिसेलुलर में भी बडिंग है और इस मल्टी सेलुलर में भी बडिंग है, तो इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है? इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है? मेजर डिफरेंस की बात करें तो सर हम डायग्राम से समझ जाएंगे कि अगर हम ईस्ट को इस तरीके से बनाते हैं तो ईस्ट के ऊपर एक तरीके से इस तरीके से बर्ड निकल करके आता है, ठीक है। इसकी बात करें तो इसके ऊपर एक और बर्ड निकल करके आ सकता है, इस बर्ड के ऊपर भी एक बर्ड निकल करके आ सकता है। हो सकता है कि इसके ऊपर एक और बर्ड निकल करके आ सकता है। बर्ड के ऊपर एक बर्ड था, इसके ऊपर एक बर्ड था और यहां पर हमें एक और देखने को मिल रहा है। हो सकता है कि अपने पेरेंट से डीअटैच हो जाए या फिर ना भी हो, इन सम केसेस हो भी सकते हैं। लेकिन अगर हम यहां पे हाइड्रा की बात करें, हाइड्रा की बात करें, हाइड्रा के अगर डायग्राम की बात करें तो यहां पर हमें जो बर्ड देखने को मिल रहा है, यहां पर ये बर्ड है जो थोड़ा थोड़ा मैच्योर होता है, उसके बाद ये बर्ड जो है अपने पेरेंट के बॉडी को छोड़ करके नीचे गिरता है और फिर यहां पर क्या है, एक नया हमें बर्ड देखने को, एक नया हमें हाइड्रा देखने को मिल जाता है, ठीक है, एक नया हाइड्रा हमें देखने को मिल जाता है। तो कहता है कि मेजर डिफरेंस की बात की जाए तो कहता है कि in yeast the bud arises in the small protuberance on the parent yeast cell, it receives the daughter nuclei as it gradually develops. It may separate or may not separate or may develop several daughter buds. They may separate or may not in Hydra. अब हाइड्रा में है कि the bud appears due to the repetitive mitotic cell divisions in the body cells. The daughter bud is multicellular. This does not develop the daughter buds. इस तरीके से हमें देखने को मिलता है दोनों के बीच का डिफरेंस। बहुत ही आसान है, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, इसको भी हम नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, सर के क्वेश्चन का हम अच्छे तरीके से आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास तीन क्वेश्चन हो गए, तीन क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब आगे चलते हैं अपने चौथे क्वेश्चन पे कि इसी टॉपिक से हमसे चौथा क्वेश्चन कौन, कौन सा पूछा जा सकता है। चौथा क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा सकता है? तो चौथा क्वेश्चन हमसे पूछा जा सकता है कि in which group of animals binary fission is more common.
तो कौन से ग्रुप ऑफ एनिमल्स, एनिमल्स की बात की जा रही है, मतलब किंगडम एनिमेलिया की बात की जा रही है। अगर हम क्लास नाइन्थ में चलें तो पांच किंगडम जो हमने देखा था, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, तो उसमें एनिमल्स की बात की जा रही है। किंगडम एनिमेलिया का ऐसा कौन सा ग्रुप है जब बाइनरी फिजन हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें आ जाता है हमारे पास प्रोटोजोआ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर प्रोटोजोआ लिखता है, कहने का मतलब है कि ये प्रोटोजोआ एनिमल है क्या? तो प्रोटोजोआ जो है अभी के समय में अगर हम बात करें तो प्रोटोजोआ एनिमल नहीं है, प्रोटोजोआ एनिमल नहीं है। पहले कभी जब, पहले कभी ये जो था ना protozoa as a animal type of behaviour show कर रहा था, that is why हमने इसे किंगडम एनिमेलिया में रखा था। बट चूंकि, अ, फिर जब, अ, और ज़्यादा डिटेल स्टडी की गई तो पता चला कि नहीं, प्रोटोजोआ को हम वहाँ नहीं रख सकते हैं, तो प्रोटोजोआ फिलहाल एनिमल के कैटेगरी में नहीं है। इसको अगर हम पुराने में देखा जाए तो फिलहाल अगर हम इसको एनिमल से काट करके, अगर हम इसको एनिमल से काट करके अगर हम यहाँ पे सीधा कोई ऑर्गेनिज्म यहाँ पर लिख दें, ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर लिख दें तो ज़्यादा बेटर बैठेगा, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा प्रोटोजोआ, इसका आंसर हो जाएगा हमारा प्रोटोजोअन्स, इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसे हम एनिमल किंगडम में अभी नहीं रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एनिमल्स को काट करके ऑर्गेनिज्म करना ज़्यादा बेटर हो जाएगा, ठीक है। एनिमल्स लिख करके एनिमल्स से आपको भी आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? क्योंकि इनिशियली इसे रखा गया था एनिमल्स में, क्योंकि ये एनिमल की तरह शो कर रहा था, बट चूंकि ये यूनिसेलुलर होने के कारण फिर इसको यहाँ से हटा दिया गया, इसको यहाँ से हटा दिया गया। जब five kingdom system of classification हुआ उसके बाद इसे वहां से हटा दिया गया, ठीक है। तो आपसे अगर इस तरीके क्वेश्चन पूछा जाता है तो हम कह सकते हैं सर प्रोटोजोआ में जो है ना वो बाइनरी फिजन जो है वो कॉमन है, वो देखने को मिलता है प्रोटोजोआन्स में, ये बाइनरी फिजन दिखाई देते हैं, ठीक है। इस तरीके से चार क्वेश्चन का हमने आंसर कर दिया। अब हम कर सकते हैं हमने पांचवें क्वेश्चन को आंसर की, पांचवा क्वेश्चन हमारा क्या हमसे पूछा जा सकता है। पांचवा क्वेश्चन में लास्ट में हमसे पूछा जा सकता है कि चलो मल्टीपल फिजन भी तुम हमें बता दो, बाइनरी फिजन के बारे में बहुत कुछ बता दिया, अब मल्टीपल फिजन को within minimum words, minimum words में बताना है विथ एग्जाम्पल। अब चूंकि जब एक सेल से दो सेल बन रहे थे तो हमने इसे बाइनरी फिजन का नाम दिया था। अब एक सेल से जब अनेकों सेल्स बन जाएंगे, जब एक सेल से फाइनली हमें बहुत सारे सेल्स देखने को मिलेंगे, एक सेल से जब अनेक सेल बन जाएंगे तब हम इसे मल्टीपल फिजन का नाम दे देंगे। हम इसे क्या नाम दे देंगे? हम इसे मल्टीपल फिजन का नाम दे देंगे। एग्जाम्पल्स के साथ हमें बताना है। कहता है वही कि the type of fission in which the unicellular parent produces several individuals at a time. तो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि यूनिसेलुलर पेरेंट्स है वो एक बार में बहुत सारे सेल्स को प्रोड्यूस करेगा, तो ये मल्टीपल फिजन है। जब एक बार में दो होते हैं तो बाइनरी, और एक बार में जब बहुत सारे होते हैं तो उसे हम लोग मल्टीपल फिजन के नाम के अंदर डालते हैं। एग्जाम्पल प्लाज्मोडियम जो मलेरिया का मलेरिया का जो पैरासाइट होता है, ठीक है, जो मलेरिया का पैरासाइट होता है वो इसका परफेक्ट एग्जाम्पल हो जाएगा। समझ में आ रही है चीज़? इसको भी आप नोट कर सकते हो, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के साथ स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। तो इस तरीके से किया हमने पांच सवाल को कंप्लीट। एक बार मारेंगे इसका क्विक रिवीजन, क्विक रिवीजन करेंगे हम अपने पहले सवाल से। तो पहला सवाल हमारे सामने आया था that is कि state how asexual reproduction is different from sexual reproduction. तो हमने देखा था यहाँ पे कि यहाँ पर एक पेरेंट इन्वॉल्व है, यहाँ पे दो पेरेंट इन्वॉल्व है, यहाँ पर मियोसिस का कोई काम नहीं, यहाँ पर मियोसिस हो रहा है, यहाँ पर ये रैपिड मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, ये लंबा समय लेता है। फिर दूसरा क्वेश्चन आया था बाइनरी फिजन और बडिंग के बारे में डिफरेंस। तो हमने देखा था कि ये वे पेरेंटल आइडेंटिटी बाइनरी फिजन में लॉस्ट हो जाती है, बडिंग में नहीं होती। ये जनरली यूनिसेलुलर में होता है बाइनरी फिजन, लेकिन बडिंग की बात करें तो binary fission unicellular as well as multicellular में भी होता है। जैसे ईस्ट एक यूनिसेलुलर है तो उसमें भी देखने को मिल रहा है, लेकिन हाइड्रा एक मल्टीसेलुलर है तो उसमें भी देखने को मिल रहा है। फिर हमसे पूछ लिया गया कि बडिंग और ईस्ट के बारे में, बडिंग और ईस्ट में, ईस्ट बडिंग में, सॉरी ईस्ट में जो बडिंग हो रहा है और हाइड्रा में जो बडिंग हो रहा है, इनके बीच में क्या डिफरेंस हो सकता है, तो उसके बारे में भी हमने देखा था कि फिर कि किस तरीके से कि हाइड्रा मल्टी सेलुलर है, इसमें इसके बॉडी से वो बड डी अटैच होता है फिर ग्रो करता है, ईस्ट में ऐसा नहीं है। इस तरीके से हमने देखा। फिर देखा in which group the animals binary fission is more common, तो हमने देखा प्रोटोजोआ की कहानी। यहाँ पर हमने फिर एनिमल्स को यहाँ से काट करके ऑर्गेनिज्म लिखा, जस्ट because कि इनिशियली हम मानते थे कि ये एनिमल्स हो सकता है, लेकिन बाद के स्टडी में ये एनिमल्स के अंदर ये नहीं कर रहा है। फिर मल्टीपल फिजन की बात करें विथ मिनिमम वर्ड्स, तो मल्टीपल फिजन की बात करें तो मल्टीपल फिजन में हम कहते हैं कि एक सेल से जब अनेक सेल बनते हैं तो हम उसे मल्टीपल फिजन कहते हैं। एग्जाम्पल्स की बात करें तो प्लाज्मोडियम जो मलेरियल पैरासाइट है। इस तरीके से हमने किया अपने पांच क्वेश्चन को कंप्लीट। तो इस टॉपिक से, इस वाले एक्सपेरिमेंट से अगर आपसे किसी तरीके का वाइवा क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप उसे बिंदास तरीके से आंसर करेंगे, हमें इस बात की उम्मीद है। तो इसी अच्छी बातों के साथ हम आगे बढ़ते हैं। हमें एक एम दिया है, कहता है कि to study homology and analogy. तो हमें <clears throat> हम बात करें तो हमसे बोला है to study homology and analogy with the help of model charts और animals and model charts specimen of the plant. तो कहने का मतलब कुल मिला के हमें होमोलॉजी और एनालॉजी के बारे में देखना है। मतलब कहने का कि होमोलोगस स्ट्रक्चर्स, एनालोगस स्ट्रक्चर्स, इसके बारे में हमें डिस्कशन करना है। तो सबसे पहले तो हमें जानना चाहिए कि होमोलोगस स्ट्रक्चर क्या है, एनालोगस स्ट्रक्चर क्या है। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो होमोलोगस स्ट्रक्चर वैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं, वैसे ऑर्गन्स हैं जिनका ओरिजिन जो है, ओरिजिन जो है वो सबका सेम होता है, लेकिन उनके फंक्शंस अलग-अलग हैं, तो हम उसे होमोलोगस के अंदर रखते हैं। एनालोगस जिसमें कि सबका ओरिजिन जो है वो अलग-अलग है लेकिन फंक्शन सेम हो जाता है, तो हम उसे एनालोगस के अंदर रखते हैं। ठीक है, this is the basic basic about this. समझ में आया? इस एक्सपेरिमेंट को आपने अपने स्कूल में किया है, हम ये मान के चल रहे हैं। इस एक्सपेरिमेंट को आपने परफॉर्म किया है, इसको आपने अपने कॉपी में प्रॉपर तरीके से इसके एम को, मटेरियल जो रिक्वायर्ड है, जो भी हम थ्योरी लिखते हैं, प्रोसीजर्स है, रिजल्ट है, ऑब्जर्वेशन, सभी चीज आपने तैयार कर लिया है। और अब आप एक्सटर्नल के सामने बैठे हैं, एक्सटर्नल आपसे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, इसी प्रैक्टिकल से कुछ वाइवा क्वेश्चंस वो आपसे पूछ रहे हैं, तो आप उन वाइवा क्वेश्चंस का आंसर कैसे करोगे, हम इस चीज के लिए इस वीडियो को बना रहे हैं आपके लिए। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है इस चैप्टर से, क्योंकि ये होमोलोगस ऑर्गन या फिर एनालोगस ऑर्गन की बात है, ये हमारे हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन नामक चैप्टर से है। और इसमें भी जो इवोल्यूशन वाला जो हिस्सा था इसका, जहां पर हमने देखा था कि इवोल्यूशन में किस तरीके से नए स्पेशीज बन रहे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा ऑफ थिंग्स, तो वहां से ही वाला चीज आया। उसके बाद हमने उसी टॉपिक में आगे होमोलोगस ऑर्गन एनालोगस ऑर्गन देखा था। तो सर ने बोला कि ये होमोलोगस एनालोगस ऑर्गन के बारे में तुम जानते हो? हाँ जानते हो। तो तुम ये बताओ ये किस वाले पार्ट से है? तो बोला कि सर एक्चुअली ये जो टॉपिक है ना, हमने इवोल्यूशन के अंदर पढ़ा था। हमने कहाँ पढ़ा था? तो अभी इवोल्यूशन के अंदर पढ़ा था। तो सर का क्वेश्चन उठ जाएगा कि चलो बता दो फिर कि इवोल्यूशन क्या होता है। सर ने हमसे सवाल पूछ लिया कि इवोल्यूशन क्या होता है, इसके बारे में हमें बता दो। जैसे ही सर ने पूछा कि इवोल्यूशन क्या होता है, आपके चेहरे पे एक बड़ी सी मुस्कान आनी चाहिए, जस्ट because कि आप जान रहे हैं इवोल्यूशन क्या होता है। और इवोल्यूशन होता क्या है कि हम जान रहे हैं कि जब रिप्रोडक्शन होता है तो रिप्रोडक्शन के बाद एक्चुअली क्या होता है कि जब नेक्स्ट जनरेशन बन करके तैयार हो रहा होता है, क्या होता है, नेक्स्ट जनरेशन बनता है। ये जो नेक्स्ट जनरेशन बन के तैयार होता है, इस नेक्स्ट जनरेशन की कहानी ऐसी है कि इसमें हमें कुछ वेरिएशंस देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये अपने पेरेंट्स से, स्पेशली जब हम बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, स्पेशली जब हम बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, किसकी बात हम कर रहे हैं, तो स्पेशली हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, ठीक है। तो इस केस में जो नेक्स्ट जनरेशन बना उसमें थोड़ा सा वेरिएशन है, एज जस्ट because कि इसमें male parent plus female parent दोनों के गुण हैं इसमें, तो थोड़ा सा वेरिएशन, और ये वेरिएशन जब कई बार जुड़ते चला जाता है, कई बार जुड़ते चला जाता है, तो वो इवोल्यूशन का रूप ले लेता है, ठीक है, इवोल्यूशन का रूप ले लेता है। यही इवोल्यूशन एक नए स्पेशीज के बनने में, न्यू स्पेशीज ये बन करके तैयार होता है। कहने का मतलब है कि एक समय था कि इंसान के पास पूंछ हुआ करता था, जब इसकी फोर फादर्स की बात की जाए, एंसेस्टर्स की बात की जाए, धीरे धीरे ये जो पूंछ है वो खत्म होता गया, कम होता गया, कम होता गया, कम होता गया, और आज के समय में जो होमो होमोसेपियंस है, हम इंसान है, हमारे पास पूंछ नहीं होता है, नहीं पाया जाता है, है ना। तो इस तरीके से चेंज आया और फिर हम इंसान बने, होमोसेपियंस बने, एक नया स्पेशीज बना। दिस इज अबाउट इवोल्यूशन, ये इवोल्यूशन होता है। तो जैसे ही सर ने पूछा इवोल्यूशन क्या है, तो तुम बोलोगे sir development of modern and advance species, modern और एडवांस स्पेशीज का डेवलपमेंट हो रहा है from pre existing ancient and simpler species is called evolution. शुरू शुरू में जो स्पेशीज पाए जाते थे वो उतना ज्यादा एडवांस नहीं थे, सिंपलर स्पेशीज थे, प्री एग्जिस्टिंग एंशिएंट थे। अब इनसे क्या हुआ, इन सिंपलर से क्या होता है, एडवांस का, इन सिंपलर से एडवांस स्पेशीज का डेवलपमेंट होता है। एक नया स्पेशीज, न्यू स्पेशीज यहाँ बन करके, न्यू स्पेशीज यहाँ पर बन करके हमें देखने को मिल गया।
यहाँ पर एक न्यू स्पीशीज हमें देखने को मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कह दिया कि सर इस तरीके की जब चीज़ें होती हैं तो ये इवोल्यूशन होता है। समझ में आ रही हैं चीज़ें? तो ये इवोल्यूशन यही होता है, इसको आप नोट कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ कि हमारे एक्सटर्नल सर जो हैं वो हमसे दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ सकते हैं, है ना, हमसे वो दूसरा क्वेश्चन क्या, दूसरा क्वेश्चन हमसे क्या पूछ सकते हैं। तो कह रहा है कि give any two evidence, evidences of evolution. तो इवोल्यूशन के कुछ दो एविडेंस दो। हमसे सर ने पूछा कि सर इवोल्यूशन होता है, हमने इवोल्यूशन का जवाब दे दिया। अब सर ने बोला अच्छा ये इवोल्यूशन होता है, तुम्हारे पास कोई सबूत है क्या, कोई सबूत है क्या तुम्हारे इस आंसर का, कुछ एविडेंस है तुम्हारे पास इवोल्यूशन का? तो तुम क्या करो, कोई दो एविडेंस बताओ इवोल्यूशन का। हम भी खुश हो गए और हमने भी बोल दिया कि सर दो एविडेंस में एक है हमारे पास, एक हमारे पास फॉसिल्स, एक है होमोलॉजी एंड एनालॉजी। हमारे पास ये दो फॉसिल्स है, हमारे पास दो, आ, दो एविडेंसेस हैं, फॉसिल्स है और होमोलॉजी एनालॉजी है। तो फॉसिल्स क्या है, देखो फॉसिल्स क्या है कि ये जमीन के भीतर गड़े हुए कुछ बहुत पुरानी सी चीज है जिसको हम लोग स्टडी करते हैं, स्टडी करते हैं, इसके एज को स्टडी किया जाता है, इसके कैरेक्टरिस्टिक को स्टडी किया जाता है और इसके बाद बताया जाता है कि किस स्पेशीज से ये रिलेट कर रहा है और ये किस स्पेशीज का, आज के डेट में जो स्पेशीज पाए जाते हैं ये किसका एंसेस्टर है। इस तरीके से हम डिसाइड करते हैं, इस तरीके से हम स्टडी करते हैं। तो एक एविडेंस हमारे पास हमारा फॉसिल्स है। दूसरा एनालॉगस और होमोलॉगस ऑर्गन भी हमें, हमें इवोल्यूशन के बारे में बता रहा है कि होमोलोगस ऑर्गन है तो ये ऐसा है और एनालॉगस ऑर्गन है तो ये ऐसा है। तो हमारे पास दो कौन कौन से पॉसिबल है एविडेंस हो गए इवोल्यूशन के, तो एक हमारे पास फॉसिल्स है, दूसरा होमोलॉगी एनालॉगी। इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम देखते हैं कि हमसे तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, है कि नहीं, हमसे तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है। तो सवाल ये है कि सर ने पूछ लिया अच्छा फॉसिल है, फॉसिल है तो तुम ये बता दो कि ये फॉसिल क्या होता है। दो एग्जाम्पल भी साथ साथ तुम इसका दे दो। सर ने हमसे पूछ लिया कि फॉसिल क्या होता है, तो हमने सर को बोला कि sir actually fossils are the preserve traces of living organisms, ये होते हैं फॉसिल्स। मतलब कि जमीन के भीतर जो आज से बहुत साल पहले, मिलियंस ईयर अगो पहले, मिलियंस ईयर अगो, मिलियंस सालों पहले क्या थे, जो भी लिविंग पाए जाते थे उनका क्या होता है, वो धीरे धीरे क्या है, वो अर्थ के अंदर, अर्थ के लेयर्स में वो, अर्थ के लेयर्स में वो डिपॉजिट होते चले गए, ठीक है, डिपॉजिट होते चले गए फॉसिल्स के रूप में। और फिर हम इन फॉसिल्स की स्टडी करते हैं और फिर हम पता लगाते हैं कि ये कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म से ये रिलेट कर रहा है। तो सिंपल सिंपल की प्रिजर्व ट्रेसेस है, preserve traces of living organism are called fossils. Example में एक हमारे पास आ जाएगा एमोनाइट और दूसरा आ जाएगा ट्राइलोबाइट, ठीक है, ये दो हमारे पास इसके एग्जाम्पल्स हो गए, ठीक है।
इस तरीके से हमने तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट किया। ये तीसरे क्वेश्चन को भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं, हमसे चौथा सवाल क्या पूछा जा सकता है। चौथे सवाल में हमसे क्या पूछा जाएगा पता है? हमारे पास ये एग्जाम्पल था, तो ये फॉसिल के बारे में हमसे पूछ लिया गया, होमोलोगस और एनालोगस बच रहा है, तो अब हमसे पूछ सकते हैं कि बता दो होमोलोगस ऑर्गन क्या होता है। तो चौथा क्वेश्चन जो हमारे सामने है वो भी यही है कि what do you mean by homologous organ, give an example, और एक एग्जाम्पल भी हमें देना है। जैसा कि हमने कई बार देख लिया कि होमोलोगस ऑर्गन क्या है। होमोलोगस ऑर्गन वैसे ऑर्गन्स हैं जिनके अगर ओरिजिन की बात करें तो ओरिजिन जिनका कैसा है, जिनका ओरिजिन सेम है, लेकिन अगर इनके फंक्शन की बात करें तो इनका फंक्शन कैसा है सर, तो इनका फंक्शन जो है ना वो डिफरेंट है। हमने सर को इस तरीके से समझा दिया। सर ने बोला ऐसा कैसे कह सकते हो, कुछ एग्जाम्पल है क्या तुम्हारे पास? तो हमने कहा सर हाँ एग्जाम्पल है। अगर हम इंसान के हाथ की बात करें तो ये अलग अलग चीज़ों में यूज़ करते हैं, खाने के लिए, लिखने के लिए, ड्राइंग करने के लिए, किसी चीज़ की साफ सफाई के लिए, ड्राइविंग के लिए, etcetera n number of things के लिए यूज़ करते हैं। वहीं अगर हम इसी फोर लिम्ब की बात करें चीता में, तो वो इसको रनिंग के लिए या वॉकिंग के लिए यूज़ करता है, ओरिजिन जबकि सेम है सब। अगर हम इसी वेल की बात करें तो ओरिजिन सेम होने के बावजूद वो इस लिम्ब का यूज़ करता है फॉर स्विमिंग। अगर हम इसी फोर लिम्ब की बात करें तो बैट में भी इसका ओरिजिन सेम है, लेकिन अगर वो फंक्शन की बात करें तो वो उड़ने के लिए, फ्लाइंग के लिए यूज करता है। तो सर ने कहा वाह बहुत अच्छे, और इस तरीके से तुम इसका एग्जाम्पल दे करके बहुत ही अच्छा स्कोर कर सकते हो। टू द पॉइंट आंसर देना है वाइवा में और मार्क्स हमें पूरे पूरे मिलते हैं। तो कहने का मतलब वही है कि organs which have similar basic structure and origin but perform different function in different species are called homologous organ. Example में limbs of human, bat, cheetah and whale. अलग अलग एक्टिविटीज, फ्लाइंग के लिए, रनिंग वॉकिंग के लिए, वेल स्विमिंग के लिए, ओरिजिन सेम। इस तरीके से, इस तरीके से हम कह सकते हैं होमोलोगस ऑर्गन के बारे में कि होमोलोगस ऑर्गन ऐसे होते हैं, ये काम करते हैं, इस तरीके से ये परफॉर्म करते हैं। ठीक है, इसके बाद हमने होमोलोगस ऑर्गन के बारे में बता दिया, होमोलोगस ऑर्गन के बारे में बता दिया। अब कि ओरिजिन देखो यहाँ पे सेम है और यहाँ पे अलग अलग डायरेक्शन में ये मूव भी कर रहे हैं, तो ये एज अ रिजल्ट हमें यहाँ पर क्या देखने को मिलता है, एक एडिशनल नॉलेज। अगर सर हमसे पूछ दें तो हम बता देंगे कि सर यहाँ पर इस कारण हमें डाइवर्जेंट इवोल्यूशन देखने को मिलता है। सर ने अगर पूछ दिया कि अच्छा कौन किस तरीके का इवोल्यूशन फिर तुम यहाँ पर नोटिस कर पा रहे हो, तो सर इस तरह यहाँ पर चूंकि होमोलोगस ऑर्गन के कारण मैं एक ओरिजिन से अलग अलग फंक्शंस देख पा रहा हूँ, तो मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पर डाइवर्जेंट इवोल्यूशन का मैं डाइवर्जेंट इवोल्यूशन मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ, तो यहाँ पर डाइवर्जेंट इवोल्यूशन इसका केस हो जाएगा। ठीक है, इसको नोट कर लें, इसको स्क्रीनशॉट निकाल लें। फिर हम चलते हैं अपने पांचवें सवाल की तरफ कि सर फिर हमसे पांचवा सवाल हमसे क्या पूछ सकते हैं।
पांचवें सवाल की बात करें तो सर हमसे बोल सकते हैं कि बताओ what are analogous organ. Analogous organ क्या होता है, इसके बारे में भी एग्जांपल दो। तो सेम होमोलोगस का उल्टा कर देंगे यहाँ पे, तो इसके बात करें तो इसका ओरिजिन जो है वो डिफरेंट हो जाएगा, इसका ओरिजिन जो है वो डिफरेंट हो जाएगा, लेकिन अगर इसके हम फंक्शन की बात करें तो इसका फंक्शन जो है वो सेम हो जाएगा, ठीक है। और इसका फिर एग्जाम्पल की बात करें, सर को बोलेंगे सर सबका ओरिजिन अलग अलग है, जैसे कि बर्ड्स का जो विंग है उसका ओरिजिन अलग है, बटरफ्लाई का जो विंग है उसका विंग जो है उसका ओरिजिन अलग है, लेकिन दोनों तो उड़ने के काम ही आते हैं, दोनों का यूज जो है वो फ्लाइंग पर्पज से है। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गया। सर ने बोला अच्छा ऐसा, सर ने बोला अच्छा ऐसा, तो हाँ सर बिल्कुल ऐसा कि organs which have the different structure and origin but perform the similar function in different species are called homologous organ. तो वही चीजें कह रहा है कि which have different structure है, डिफरेंट ओरिजिन है, लेकिन काम एक ही कर रहा है। सो ये हो गया। एग्जाम्पल की बात करें तो wings of birds and butterfly. इस वाले केस में है हमें अलग अलग ओरिजिन्स देखने को मिले, अलग अलग ओरिजिन्स, लेकिन काम जो है वो एक ही जैसा कर रहे हैं। तो सर ने बोला किस तरीके का इवोल्यूशन तुम्हें यहाँ पे दिख रहा है, तो हमने सर को बोला सर पिछले वाले केस में हमें जो डाइवर्जेंट इवोल्यूशन देखने को मिल रहा था, इस वाले केस में हमें कन्वर्जेंट इवोल्यूशन देखने को मिलता है। इस वाले केस में हमें इस वाले केस में हमें कन्वर्जेंट इवोल्यूशन देखने को मिलता है। यहाँ पर हमें इस चीज़ से समझ में आ रहा है कि अलग अलग जगह से एक जगह के कन्वर्ज हो रहे हैं। So this is this is this is why हम कह रहे हैं कि यहाँ पर हम कन्वर्जेंट इवोल्यूशन हमें देखने को मिलता है। समझ में आ रही है चीज़ें? इस तरीके से हमने पांच क्वेश्चंस को कंप्लीट किया, तो इस तरीके से पांच क्वेश्चंस हमारे इससे पूछा जा सकता है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। एक बार हम क्विक रिवीजन करना चाहेंगे सारे क्वेश्चंस की, एक बार हम सारे क्वेश्चंस को चाहेंगे क्विक रिवाइज कर लें। तो पहला क्वेश्चन इवोल्यूशन क्या है? इवोल्यूशन तो इवोल्यूशन है development of modern and advanced species from pre existing ancient and simpler species is called evolution. एक चीज ये हो गया। दूसरे में हमसे कह रहे हैं give any two evidences of evolution. तो इवोल्यूशन के किसी दो एविडेंस के बारे में बताना है। तो एक फॉसिल है हमारे पास, दूसरा होमोलॉगी एनालॉगी। तीसरे क्वेश्चन में हमसे इसी क्वेश्चन को कंटिन्यू कर सकते हैं कि बताओ फॉसिल क्या है, दो एग्जांपल भी दे देना। तो फॉसिल्स कुछ नहीं है, preserved traces of living organism are called fossils. Example में एमोनाइट है और ट्राइबोलाइट है, ठीक है, ट्राइलोबाइट है एक्चुअली। चौथा क्वेश्चन है हमारे पास कि what do you mean by homologous organ, give give an example. तो होमोलोगस ऑर्गन के बारे में कहता है कि organs which are the similar and basic structure and origin but perform different function in different species are called homologous organs. Example में limbs of human, bat, cheetah and whale. फिर हमसे पूछा जा सकता है what is analogous organ, example के साथ। तो organs which have the different structure and different structure and origin but perform similar function in different species are called homologous organ, are called, sorry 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 this should be the analogous organ, this should be analogous organ. आप इसे करेक्ट करेंगे, आप इसे करेक्ट करेंगे, this should be analogous organ. यहाँ पर आपको लिखना होगा एनालॉगस ऑर्गन, ठीक है, यहाँ पर आपको एनालॉगस ऑर्गन लिखना होगा। इन क्वेश्चन नंबर फाइव हम यहाँ पर करेक्ट करेंगे क्योंकि यहाँ पर एनालॉगस ऑर्गन पूछा जा रहा है और यहाँ पर एनालॉगस ऑर्गन को हम यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा एनालॉगस ऑर्गन।
एग्जाम्पल की बात करें तो wings of birds and butterfly, ठीक है। तो इस तरीके से हमने किया अपने पांच क्वेश्चंस को कंप्लीट। तो ये एक्सपेरिमेंट नंबर 6 जो हमारा Biology से है, ये हमसे कहता है कुछ ऐसा कि to identify the different parts of an embryo. हमें कह रहा है कि हमें ये चीज बताना है to identify the different parts of an embryo of a dicot seed, जैसे पी, ग्राम और रेड किडनी बीन, ये सारे की चीजों के बारे में हमें बताना है, different parts of parts of an embryo of a dicot seed, ठीक है। एक डाइकॉट सीड का यहाँ पे लेटरल व्यू दिया है, डाइकॉट सीड का यहाँ पे जो है एक मैच्योर एम्ब्रियो है, तो इस तरीके से इसका कुछ डायग्राम दिया है, इसको देख लेते हैं। ये जो एक्सपेरिमेंट है हम ये मान के चल रहे हैं कि इसको आपने अपने स्कूल में किया है परफॉर्म, इसको आपने अपने नोटबुक में आपके जो practicals के जो कॉपी आता है आपने उसमें इसे प्रॉपर तरीके से लिखा है, इसके एम को, मटेरियल जो रिक्वायर्ड है, इसके थ्योरीज को, प्रोसीजर्स को, जो भी आपका रिजल्ट आया, आपका जो ऑब्जर्वेशन रहा, इन सबको आपने लिखा है, आप इसे परफॉर्म कर चुके हैं। अब यहां पर सवाल ये उठता है कि इसी एक्सपेरिमेंट से हमसे कौन-कौन से viva क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जो एक्सटर्नल सर हमारे आएंगे वो हमसे किस तरीके के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो किस तरीके के क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं इस वाले टॉपिक से, तो वो हमारे सामने है। सबसे पहले चूंकि यहां पर डाइकॉट प्लांट्स की बात की जा रही है, एंजियोस्पर्म्स की बात की जा रही है। एंजियोस्पर्म्स की अगर हम बात करें तो एंजियोस्पर्म्स को अगर हम सिंपल सिंपल अगर हम देखें तो अगर हम एंजियोस्पर्म्स की बात करें, एंजियोस्पर्म्स की बात करें तो एक तरफ हमारे पास मोनोकॉट है, एक तरफ हमारे पास मोनोकॉट है और दूसरी तरफ हमारे पास डाइकॉट है, ठीक है। तो हमसे ये वाले डाइकोट वाले पार्ट से हमारे ये एक्सपेरिमेंट रिलेटेड है। सर ने कहा डाइकोट प्लांट से क्या समझते हो, तो तुमने बोला कि सर ये angiosperms, they are actually angiosperms. तो सर का सवाल आ, हमारे सामने ऐसा हो सकता है कि अच्छा बताओ ये एंजियोस्पर्म है तो ये एंजियोस्पर्म जो होते हैं ये क्या होते हैं। तो हमने कहा कि सर हमने जैसा कि क्लास नाइन्थ में हमने देखा था कि अगर हम प्लांट को अगर हम प्लांट को अगर हम फिर प्लांट को और, और ज्यादा डिवाइड करें तो हमें पता चलता है हमारे पास एक है सर एल्गी, जिसे हम लोग थैलोफाइटा के नाम से भी जानते हैं। एल्गी के बाद है हमारे पास सर ब्रायोफाइटा, एल्गी के बाद हमारे पास है ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा के बाद फिर है हमारे पास टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा के बाद हमारे पास है जिम्नोस्पर्म, टेरिडोफाइटा के बाद है हमारे पास जिम्नोस्पर्म, और फिर जिम्नोस्पर्म के बाद आखिर में हमें देखने को मिला था सर एंजियोस्पर्म। आपने ये बताया वहां पर, और फिर ये बताया सर को कि सर ये जो एंजियोस्पर्म है ये इन पांचों में सबसे ज्यादा एडवांस्ड हैं। और एक्चुअली एंजियोस्पर्म्स की खास बात यह है कि इन एंजियोस्पर्म्स में हमें फ्लावर्स देखने को मिलते हैं, इन एंजियोस्पर्म्स में हमें फ्लावर्स देखने को मिलते हैं। That is why हम इन एंजियोस्पर्म्स को कुछ ऐसा है सर कि हम इस एंजियोस्पर्म्स को हम फ्लावरिंग प्लांट के नाम से भी जानते हैं। इन एंजियोस्पर्म्स को हम फ्लावरिंग प्लांट्स के नाम से भी जानते हैं। कोई डाउट इसमें? नहीं सर, कोई डाउट नहीं, बहुत अच्छे, ठीक है, समझ में आ रही है कि एंजियोस्पर्म्स में फ्लावर्स होते हैं और हम इन्हें इसलिए that is why हम इन्हें फ्लावरिंग प्लांट के भी नाम से जानते हैं। तो फ्लावर्स के होने से अगर हमने इसे फ्लावरिंग प्लांट का नाम दे दिया तो कहने का मतलब है कि फ्लावर का प्रेजेंस कुछ तो मैटर कर रहा होगा यहाँ पे। कहने का मतलब है कि फ्लावर का होना कुछ तो यहाँ पर कुछ तो स्ट्रांग, अ, क्या बोलते हैं अपना एक सपोर्ट दे रहा होगा, कुछ तो इसके होने से फर्क पड़ रहा होगा, तभी तो इसके होने से हमने इस, इन प्लांट्स को फ्लावरिंग प्लांट का नाम दे दिया कि इसे एंजियोस्पर्म्स को चलो फ्लावरिंग प्लांट भी हम कह सकते हैं। एक्चुअली फ्लावर्स, फ्लावरिंग प्लांट की बात करें तो इसमें जो फ्लावर्स हैं ये फ्लावर रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये फ्लावर्स की अगर हम बात करें तो ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को परफॉर्म करवाने के लिए। ये प्लांट्स के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करवा रहे होते हैं और फिर इसी के बाद जो है वो जनरेशन आफ्टर जनरेशन जो है वो नया ऑफस्प्रिंग बनते चला जाता है। तो फिर हमसे बोल रहा है ऐसा ही कुछ क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि name the reproductive parts of angiosperm, और हमसे बोल रहा है इस एंजियोस्पर्म के रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बोला जा रहा है। तो एंजियोस्पर्म में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करवा रहा है फ्लावर्स, तो हम कहेंगे कि सर अगर हम रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात करें एंजियोस्पर्म्स का तो वो कुछ और नहीं हमारा फ्लावर हो जाएगा, वो कुछ और नहीं बल्कि हमारा फ्लावर हो जाएगा। तो ये फ्लावर जो है यही इसका रिप्रोडक्टिव पार्ट है। ब्रैकेट में लिखता है एक तरफ स्टेमन है और एक तरफ कार्पेल है। तो स्टेमन की बात करें तो ये इसके मेल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इसके मेल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और कार्पेल की बात की जाए तो ये इसके फीमेल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ये इसके फीमेल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो कहने का मतलब है हमारे पास एक फ्लावर है, फ्लावर के अंदर हमें स्टेमन देखने को मिला, कार्पेल देखने को मिला। स्टेमन का मतलब है कि मेल पार्ट की बात की जा रही है, कार्पेल का मतलब है कि फीमेल पार्ट की बात की जा रही है। तो कहने का मतलब है कि ये वो जगह है जहां से हमें, ये वो जगह है जहां से हमें मेल गैमेट निकल करके आता हुआ दिखेगा, और ये वाला जो जगह है इस जगह से हमें फीमेल गैमेट्स रिलीज होते हुए दिखने वाले हैं। फीमेल गैमेट्स की अगर हम बात करें तो हमें वो यहाँ पर दिख जाएंगे, और फिर फीमेल गैमेट मिल गया, मेल गैमेट मिल गया। अब इन दोनों का हो जाएगा फ्यूजन। फ्यूजन होने के बाद यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा जाइगोट, और फिर ये जाइगोट जो है फिर आगे डेवलप करेगा, फिर सीड बनेगा, फिर इसके बाद जो है एक नए प्लांट का जन्म हो रहा होगा। तो सिंपल सिंपल बात करें तो एंजियोस्पर्म्स कैसा है, तो एंजियोस्पर्म्स के अंदर जो, अ, रिप्रोडक्टिव पार्ट है that is the flower. इसको भी आप नोट कर सकते हो, इसका चाहो तो आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, अगर हाथ से लिखने की कोशिश करोगे तो आपके लिए ज़्यादा यादगार रहेगा। ये एक क्वेश्चन हमारे सामने जो हमसे पूछा जा सकता है हमारे, अ, viva एग्जाम में, तो हम इसका बिंदास तरीके से आंसर करेंगे, ठीक है, बिंदास तरीके से आंसर करेंगे इसका, बिल्कुल करेंगे। और इसके बाद फिर सर ने हमसे कह दिया कि अच्छा इसके बाद हमने सर ने हमसे कह दिया कि अभी अभी तुमने यहाँ पर कुछ बोला था, तुमने बोला था कुछ ऐसा कि अगर हम सर यहाँ पर एंजियोस्पर्म्स की बात करें, अगर यहाँ पर हम एंजियोस्पर्म्स की बात करें तो अभी अभी आपने कहा कुछ ऐसा सर कि ये दो तरीके के हैं हमारे पास, एक हमें देखने को मिलता है मोनोकॉट, एक हमें देखने को मिलता है मोनोकॉट और एक तरफ हमें देखने को मिलता है डाइकॉट। तो बोले कि हाँ सर ऐसा है, मोनोकॉट है और डाइकॉट है। सर ने बोला चलो हमने तुम्हारी बात को मान लिया, और हम तुम मुझे ये बताओ कि ये एक्चुअली डाइकोट प्लांट क्या होता है, एक आध जरा एग्जाम्पल देके समझाओ मुझे। सर ने आपसे पूछ लिया कि चलो तुमने ये बताया, हमने तुम्हारी बात को मान लिया, तो अब तुम मुझे ये बता दो कि ये डाइकोट जो तुम बोल रहे हो ये डाइकोट एक्चुअली होता क्या है, एक दो एग्जाम्पल दे करके मुझे समझा दो कि ये डाइकोट प्लांट होता क्या है। तो डाइकॉट प्लांट की बात की जाए तो जिस प्लांट के पास the plants which bear seeds with two cotyledons are called dicot plant. कुछ नहीं है, सिंपल सी बात है। यहाँ पे अगर मोनोकॉट की बात करें तो अगर यहाँ पर हमारे पास अगर सिंगल कॉटिलेडन मौजूद हैं तो हम उसे रखते हैं अंडर मोनोकॉट्स। और डाइकॉट प्लांट की बात करें तो अगर यहाँ पर यहाँ पर टू कॉटिलेडन्स मौजूद हैं, टू कॉटिलेडन्स अगर यहाँ मौजूद हैं तो हम उसे रखते हैं अंडर डाइकॉट प्लांट। ये छोटा सा केस है हमारे पास। तो वही सर ने हमसे पूछा कि बताओ डाइकॉट प्लांट क्या है, एग्जाम्पल जरा दे दो। तो हमने सर को समझा दिया, सर को आंसर कर दिया वाइवा में कि sir plants which bear seeds with two cotyledons, जिस जिस सीड में हमें दो कॉटिलेडन देखने को मिलते हैं वो जो हो जाते हैं वो डाइकॉट प्लांट्स हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल कोई प्लांट है जिस प्लांट के सीड के पास दो कॉटिलेडन है तो वो डाइकॉट प्लांट हो जाएंगे। सर ने बोला एग्जांपल देना जरा, तो बोलना sir garden pea, Bengal gram, red kidney bean etcetera etcetera etcetera, इसके एग्जांपल्स हो जाएंगे। सर ने कहा बहुत अच्छे बहुत अच्छे, इस तरीके से तुमने सर के दूसरे सवाल का भी जवाब दे दिया। इसके बाद हमसे पूछा जा सकता है क्या, इसके बाद हमसे पूछा जा सकता है कि चलो ये तुमने बता दिया, अब जरा तुम ये बताओ what do you mean by monocot plant. अब तुम मोनोकॉट प्लांट के बारे में बताओ, तुमने इस डाइकॉट के बारे में बता दिया, अब ये मोनोकॉट के बारे में बताओ। तो मोनोकॉट में हमने देखा कि जो सिंगल कॉटिलेडन है, एक आध एग्जांपल दे करके भी हमें बताना है। तो हमने सर को बता दिया कि sir plants which bear seeds, plants जिनके पास ऐसे सीड्स हैं जिन सीड्स में हमें सिंगल कॉटिलेडन देखने को मिलते हैं तो हम उन्हें मोनोकॉट प्लांट्स के नाम से जानते हैं। तो कहते हैं plant which bear seeds with single cotyledons are called monocot plants. Example की बात करें तो वीट, मेज, राइस एक्सेट्रा को हम इसके अंदर रखते हैं। तो मोनोकॉट प्लांट क्या हो जाएगा, plant which bear seeds with single cotyledon, single cotyledon है तो हम उसे मोनोकॉट के अंदर रखते हैं। एग्जाम्पल्स हमारे सामने है, वीट हो गया, मेज हो गया, राइस हो गया, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हो गए। ठीक है, हमने एंजियोस्पर्म्स के बारे में बता दिया, उसके रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में हम बता देंगे। हमसे ये अगर पूछा जाता है मोनोकॉट एग्जाम्पल के साथ तो बता देंगे, हमसे पूछा जाता है डाइकॉट तो हम बता देंगे। इसके बाद हमसे कौन से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, एक नजर उस पर डालते हैं।
तो इसके बाद हमसे पूछा जा सकता है कि which part of the ovary develops into a seed. तो अब कहने का मतलब है कि हमें यह बताना है कि ओवरी का, ये जो ओवरी है, इस ओवरी का ऐसा कौन सा पार्ट है जो कि आगे जाकर के सीड में इस तरीके से सीड में ये बदल जाता है। ये फिल इन द ब्लैंक्स है हमारे पास, इस फिल इन द ब्लैंक्स में हम क्या भर सकते हैं, कौन सा ऐसा चीज़ है जो जाकर के सीड में बदलता है। तो आंसर हमारे सामने है कि सर ओव्यूल जो है वो आगे जाकर के सीड में बदलता है। ओव्यूल जो है वो आगे जाकर के सीड में बदलता है। ओव्यूल मैच्योर होता है और फिर ये आगे जाकर के क्या होता है, ये सीड में बदल जाता है। ठीक है, बहुत ही आसान सा सवाल है। सवाल बस इतना ही सा है कि कौन सा ओवरी का कौन सा पार्ट है जो जाकर के सीड में बदलता है। तो हमारा जवाब हो जाएगा कि ओव्यूल है। ये ओव्यूल जो है ये आगे जाता है और ये आगे जाकर के सीड में बदल जाता है। ठीक है, डन। इसके बाद देखते हैं कि हमसे दूसरा क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सर ने बोला चलो ठीक है, अब तुम हमें ये बता दो कि ये सीड कोट का क्या फंक्शन है। जब यहाँ पे दिख रहा है कि कोट की बात की जा रही है, कोट कहने का मतलब है कि ये कुछ तो आउटर में लेयर होगा, ये कुछ आउटर लेयर होगा, और आउटर लेयर मौजूद है किसका है, तो ये सीड का है। सीड के आउटर लेयर की बात की जा रही है जिसे हमने कुछ नहीं, जिसे हमने सीड कोट कह दिया। तो ये अगर सीड कोट अगर बाहर में है तो कहीं ना कहीं से हमें पता चलता है कि चूंकि ये बाहर में है तो ये बाहर से हमें प्रोटेक्शन देने की कोशिश करेगा। ये बाहर से क्या करेगा, ये कुछ तो हमें प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन सा हमें देने की कोशिश करेगा। कौन सा सीड कोट, तो वही हमसे पूछा जा रहा है कि ये जो सीड कोट यहाँ पर मौजूद है, इस सीड कोट का फंक्शन क्या है, इस सीड कोट का फंक्शन क्या है। ठीक है, तो वही चीज यहाँ पे कहता है कि to protect this seed, seed के प्रोटेक्शन में ये काम कर रहा है। तो सीड कोट से हमें दिख रहा है कि यहाँ प्रोटेक्शन हो रहा है। तो what is the function of seed coat, तो हमें दिख रहा है कि to protect the seed, seed को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर सीड कोट मौजूद है। समझ में आ रही हैं चीजें? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का हमने इस तरीके से आंसर किया, बहुत सिंपल सा था, सिंपल सा था। ठीक है, और हमसे क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसके बाद हमसे क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो एक क्वेश्चन हमारे पास और है, दैट इज कहता है कि from which part of the embryo does the root and shoot of the seedling develop. तो एम्ब्रियो के किस पार्ट से रूट निकलता है और किस पार्ट से शूट निकलता है, हमें इसका आंसर देना है। हमें बताना है कि रूट किधर से निकलता है और ये जो शूट है वो किधर से निकलता है। ठीक है, तो अगर रूट की बात करें तो रूट रेडिकल वाले पार्ट से निकलता है और शूट की बात की जाए तो ये प्लूम्यूल वाले पार्ट से निकलता है। ठीक है, ये हमारे पास इसका आंसर हो गया। किस वाले पार्ट से निकलता है, रूट रेडिकल से, शूट प्लूम्यूल से निकल करके आता है। ठीक है, ये हो गए हमारे पास कुल छह क्वेश्चंस।
बहुत ही आसान थे, बहुत ही ज़्यादा बेसिक, इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछेंगे आपके Viva क्वेश्चंस में। हम सीधा सीधा Viva को टारगेट कर रहे हैं तो हम उसी अकॉर्डिंग उतने ही क्वेश्चंस, उतने ही कम क्वेश्चन, उतने ही शॉर्ट क्वेश्चंस, उसी लेवल के क्वेश्चंस हम आपके सामने लेकर के आ रहे हैं कि इस तरीके के Viva में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, एक बार हम क्विक रिविजन करना पसंद करेंगे कि हमसे कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो स्टार्ट हुआ था कहानी हमारा, हमसे शुरू शुरू में पूछा गया था कि name the reproductive part of an angiosperm. तो एंजियोस्पर्म के रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात की जा रही थी, तो एंजियोस्पर्म के रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन से थे? तो भाई फ्लावर यहाँ देखने को मिला था, stamen and carpel. Stamen male part की बात की जा रही है जहां से मेल गैमेट को रिलीज होना है। कार्पेल की बात की जाए तो कार्पेल वो फीमेल पार्ट है जहां से फीमेल गैमेट को रिलीज होना है। दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने आ गया था कि बताओ डाइकॉट प्लांट क्या होता है, उसके कुछ एग्जाम्पल्स हमें बताने थे। तो डाइकॉट प्लांट वो प्लांट होते हैं जिनके सीड के अंदर हमें दो कॉटिलेडन्स देखने को मिले, वो डाइकॉट प्लांट हो जाते हैं। एग्जाम्पल की बात की जाए तो गार्डन पी है, बंगाल ग्राम है, रेड किडनी बीन है, एक्सेट्रा है, ये हमें देखने को मिला। इसके बाद बात की जाए what do you mean by monocot plant, तो मोनोकॉट प्लांट के बारे में पूछा गया और इसके साथ साथ इसके एग्जाम्पल्स पूछ लिए गए। तो हमें फिर वही बताना है कि ऐसे प्लांट जिनके सीड के अंदर हमें सिंगल कॉटिलेडन देखने को मिलेंगे वो हो जाएंगे हमारे मोनोकॉट प्लांट। एग्जाम्पल हमारे सामने है वीट, मेज, राइस एक्सेट्रा। फिर हमसे पूछ लिया गया कि बताओ from which part of the ovary seed develops, तो कहने का मतलब which part of the ovary develops into seed, तो सीड किधर से डेवलप होता है, तो सीड हमारा डेवलप हो रहा होता है ओव्यूल वाले इस पार्ट से। पांचवा क्वेश्चन हमारे सामने था कि what is the function of seed coat, तो सीड कोट आउटर में मौजूद है तो ये प्रोटेक्शन दे रहा होगा सीड को, to protect the seed seed. फिर हमारे पास छठा क्वेश्चन है that is from which part of the embryo does the root and shoot of the seedling develop. Root and shoot किधर से निकलता है, तो रूट जो की बात है रेडिकल से एंड शूट जो है वो प्लेम्यूल से निकल करके आ रहा होता है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है, समझ में आया होगा। तो इसी के साथ हमने कंप्लीट किया अपने इस छठे एक्सपेरिमेंट को कंप्लीट, जो हमारा class 10th biology से जो हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे उसके टोटल छः एक्सपेरिमेंट्स थे हमारे पास और छः के छः को हमने किया है कंप्लीट। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आ गया है तो अच्छी बात है, अगर समझ में नहीं आया है तो आपका फर्ज बनता है आप अपने डाउट्स को पूछें, हम आपके डाउट्स को पूरी तरीके से क्लियर करने की कोशिश करेंगे। और Viva एग्जाम्स में हमसे कोई भी क्वेश्चन ऐसा ना मतलब कि ऐसा कुछ ना हो कि हमसे सर, एक्सटर्नल सर जो आएंगे हमारे सर या मैम जो भी आती हैं, हमसे कोई क्वेश्चन पूछती हैं तो हम उसका आंसर ना करें, हम बिल्कुल बिंदास तरीके से उसका आंसर करने वाले हैं। साथ साथ एक और इन्फॉर्मेशन आपके लिए, that is about Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां मिलता है आपको बिल्कुल ही free and quality education from kindergarten to class twelfth, English medium, CBSE या CBSE Hindi medium, different state boards या competitive exams like NTSE, Olympiad, CUET. Board examination के प्रिपरेशन के लिए थ्योरी पेपर के साथ साथ प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की भी तैयारी करवाई जा रही है आपके Viva क्वेश्चंस के लिए भी। इसके लिए आपको आना होगा हमारे Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे, या फिर आप आ सकते हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे ऐप को या विजिट कर सकते हैं www.magnetbrains.com। यहाँ आना है आपको, अपने क्लास को चुनना है, आपको सब्जेक्ट पे जाना है, सब्जेक्ट पे जाना है, चैप्टर को चुनना है, लेक्चर्स को एंजॉय करना है, एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन को मजबूत बनाना है, एग्जामिनेशन में रॉक करना है। तो इसी अच्छे बातों के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। Tata, thank you, bye bye.